गुड मॉर्निंग जी, गुड मॉर्निंग, क्या हाल चाल? सुप्रभात। क्या हाल चाल भाई, कितना रिवीजन हुआ? कौन कौन भाई क्लास के साथ चल रहे हैं अभी? कि पुराना बैकलॉग नहीं है अभी कुछ भी। अरे यार तो दिला देते हैं एमसीक्यू में, वैसे भी वो आगे वाला कौन सा सीधा पूछने को कहते हैं। हिंट तो दे देते हैं इसके अंदर, चार में से एक ही सेलेक्ट करना है। शुरू करें भाई।
कितने दिन की छुट्टियां हो गई भाई? काफी हो गई लगता है, धूल जम गई है यार। मेरे को खुद को ही अधूरा लगता है वो। एक्चुअली क्या, एक काम के लिए जो वो फंस जाते हैं तो फिर लंबा खिंच जाता है। शुरू करें भाई अब, शुरू करें। देखो, स्ट्रेटेजिक कॉस्ट मैनेजमेंट, सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि ये है क्या और ये है क्यों। भाई अपन जो अभी तक जो पढ़ रहे थे ना, उसे कहा जाता है ट्रेडिशनल कॉस्ट अकाउंटिंग, कि वो पुराने तरीके कॉस्ट अकाउंटिंग। और आपको अगर पता हो तो जो सीएमए है, कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट, उनको कॉस्ट एंड वर्क अकाउंटेंट पहले कहा जाता था, फिर उन्होंने कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट या कॉस्ट अकाउंटेंट से वो कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट उन्होंने अभी अपना नाम जो है वो चेंज किया। और इंस्टीट्यूट ने भी अपना नाम जो है वो क्या किया था, चेंज किया था। उसका रीजन क्या था? देखिए, जो ट्रेडिशनल कॉस्ट अकाउंटिंग था ना, उसके अंदर एक ही चीज़ चलती थी और एक ही चीज़ पे वो कॉन्सेंट्रेट करते थे, कैसे भी करके पैसा जो वो कम से कम लगे।
लेकिन अगर हम मार्केट देखें तो मार्केट के अंदर कस्टमर जो है वो सारे के सारे कम पैसों पे जो वो तैयार नहीं है। वो कहते हैं कि हमें क्वालिटी दीजिए, पैसा चाहो तो आप ज़्यादा ले लीजिए। समझ आ रही बात भाई? जैसे कोई भी जो है, मान लीजिए कोई इंस्टीट्यूट है, वो उसके पास दो ऑप्शन है। एक ऑप्शन है कि वो क्या करे, बहुत ही कम रेट के अंदर जो कोर्सेज ऑफर करें, कम रेट के अंदर कोर्सेज ऑफर करेंगे। जैसे ये जो है कोर्स बहुत ही सस्ते के अंदर अगर अवेलेबल करवाया जाएगा तो उस केस के अंदर क्या पर्सनल कांटेक्ट हो पाएंगे क्या? नहीं। क्या उतनी सर्विस दी जा दी जा सकती है क्या? नहीं, क्योंकि नंबर ऑफ स्टूडेंट ज़्यादा हो जाएंगे। और उस केस के अंदर क्या वो क्वालिटी दी जाए दे पाएंगे क्या? नहीं। क्लियर है? तो उसके बजाय कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं या कुछ डिमांड ऐसी है जो कहते हैं कि भाई पैसा थोड़ा ज़्यादा ले लो, लेकिन हमें जो क्या चाहिए, पर्सनल जो वो अटेंशन चाहिए। हमें जब डाउट पूछने हो तो डाउट पूछने के लिए जो वो फैकल्टी अवेलेबल हो, इस तरीके की भी डिमांड जो वो अवेलेबल। या फिर अपन एप्पल का मोबाइल देखें, पैसा ज़्यादा ले लो लेकिन हमारी सिक्योरिटी जो है वो प्राइम है, वो ब्रीच नहीं होनी चाहिए और प्रोडक्ट हमें अच्छा चाहिए। तो जो ट्रेडिशनल कॉस्ट अकाउंटिंग जो थी ना, वो सिर्फ और सिर्फ किस पे बात करती थी, कॉस्ट कंट्रोल और कॉस्ट रिडक्शन की। कम से कम कॉस्ट लगे, जितनी लग रही है उससे ज़्यादा नहीं लगे, और उसको फिर जो है वो क्या करना है, कम करना है। तीन वर्ड जो है वो अपन हिंदी में पढ़ते हैं, मात्राएं इधर उधर हो देख लीजिएगा ना, ये तो मैंने पूरा ही गलत लिखा है, मितव्ययी और भाई समझ लीजिएगा ना, मैं हिंदी जो है वो मात्राएं इधर उधर हो तो उसको करेक्ट कर लीजिएगा अपने हिसाब से। तीन वर्ड है। जो ट्रेडिशनल कॉस्ट अकाउंटिंग जो था ना, वो इसके ऊपर बात करता था। वो क्या कहता था कि जितनी ज़रूरत है उससे भी कम लगाओ, जितनी ज़रूरत है उससे भी कम लगाओ। एक होता है अब वही जो कहता है कि ज़रूरत से भी ज़्यादा लगाओ, एक्स्ट्रा पैसा जो खर्च करो। जबकि स्ट्रेटेजिक कॉस्ट मैनेजमेंट किसके बारे में बात करेगा, वो करेगा मितव्ययी के बारे में कि भाई जितनी ज़रूरत है उतना पैसा जो खर्च करो। जैसे कि अपन जो नॉर्मली आज के टाइम के अंदर जो कस्टमर है वो नॉर्मली हम अपव्ययी की कैटेगरी में आते हैं। हम जो वो मार्केट के हिसाब से जो भी प्रोडक्ट अवेलेबल होता है उसके हिसाब से हम क्या करते हैं, परचेज करते हैं। ज़रूरत है या नहीं है वो हम नहीं देखते। अगर हम हमारी ज़रूरत के हिसाब से ही चीज़ें खरीद रहे हैं तो वो किस कैटेगरी के अंदर आएगा, मितव्ययी। और अगर हम ज़रूरत की चीज़ें भी नहीं खरीद रहे हैं तो हम किस कैटेगरी में आएंगे।
हाँ, कंजूस जो है वो कौन सा होगा, जो जरूरत के सामान भी जो क्या नहीं करेगा, परचेज नहीं करेगा। तो ये तीन कैटेगरी है। तो अपना जो ट्रेडिशनल कॉस्ट अकाउंटिंग जो था वो इसके ऊपर बात करता था कि भाई कैसे भी करके क्या करो, दो चीजें करो, कॉस्ट कंट्रोल करो, कॉस्ट रिड्यूस करो। फिर उन्होंने कहा कि नहीं ऐसा मत करो, स्ट्रेटेजी कॉस्ट मैनेजमेंट आया, उसने कहा कि एक प्रॉपर स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। जो एक मैनेजमेंट है वो जब स्ट्रेटेजी डिसाइड कर रहा हो उस वक्त जो है वो इस चीज़ पे ध्यान दे, उस वक्त जो वो सारी इन्फॉर्मेशन ले रहा है उस वक्त उस इन्फॉर्मेशन के अंदर कॉस्ट की इन्फॉर्मेशन भी अवेलेबल होनी चाहिए। और सिर्फ और सिर्फ ये बात नहीं लेके चलें कि बस सस्ता देना है, सस्ता देना, सस्ता देना, कम से कम रेट जो वो रखनी है वो ज़रूरी नहीं है, क्योंकि प्रोडक्ट जो वो आप मार्केट के अंदर तीन तरीके से लीड कर सकते हो। एक तो है प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन, मतलब कि आपका प्रोडक्ट ऐसा है जो कि अलग है, जैसे कि एप्पल है तो उसका प्रोडक्ट ऐसा है कि आप प्राइस कुछ भी रखो लेकिन आपका प्रोडक्ट क्योंकि उसके फीचर्स अलग है तो वो अपने आप से बिकेगा। दूसरा जो है वो है फोकस मार्केट, जिसके अंदर क्या करेंगे अपन, पर्टिकुलर अपने को पता है कि कौन अपने कस्टमर है और उन कस्टमर के हिसाब से ही अपन क्या करेंगे, प्रोडक्ट जो वो डिलीवर करेंगे। बाकी वाले जो वो प्रोडक्ट डिलीवर नहीं करते। जैसे कुछ ऐसी कंपनी होती है जिनके अंदर मोनोपोली हो जाती है कि वो पर्टिकुलर छोटी सी डिमांड ही कंप्लीट करते हैं, लेकिन उनका मार्केट जो है वो क्या है, एक तरीके से फोकस्ड मार्केट है, उसके अंदर वही है और बाकी के नहीं है। और तीसरा जो है वो है कॉस्ट लीडरशिप, कि आप कॉस्ट के केस के अंदर जो क्या कर दीजिएगा, लीडरशिप हासिल कर लीजिएगा, जिसका एक एग्जाम्पल आता है पार्ले जी, जो कि इसके ऊपर है, कॉस्ट लीडरशिप के ऊपर है। इसमें आ जाएगा जैसे एप्पल। तो फोकस मार्केट के अंदर कौन सा जाएगा भाई, कोई ऐसी है कंपनी जो पर्टिकुलर एक ही प्रोडक्ट बना रही हो, मतलब पर्टिकुलर कुछ ग्रुप के लिए ही जो वो कोर्स प्रोडक्ट जो वो बना रही हो। अब यहाँ पर अपने को क्या करना है, देखो वैसे तो स्ट्रेटेजिक कॉस्ट मैनेजमेंट जो है ना वो पूरा का पूरा एक अपने आप में सब्जेक्ट है, और ये पूरी की पूरी स्टडी जो है, हाँ चाइना, बिल्कुल भाई, इसका जो वो एक और एग्जाम्पल जो है वो चाइना। ये पूरी की पूरी स्टडी जो है ना वो बनती कैसे है, ये पूरी की पूरी केस बेस्ड स्टडी जो वो बनती है। जैसे एक एग्जाम्पल लिया जाता है कि भाई जैसे एयरटेल जो है उसने क्या कर दिया, कॉस्ट कम करने के चक्कर में उन्होंने क्या कर दिया, अपने कॉल सेंटर जो है वो रिड्यूस कर दिए, या फिर उन्होंने कॉल सेंटर पे जो काम कर रहे थे लोग उनको क्या कर दिया, कम कर दिया। कंपनी के एमडी और सारों ने तालियां बजाई, वाह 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 क्या स्ट्रेटेजी लेके आया, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, इससे तो अपनी कॉस्ट कम हो जाएगी। थोड़े दिनों में पता चला कि कॉस्ट भी कम हो गई और कस्टमर भी कम हो गई, कस्टमर भी भाग गए और कॉस्ट भी भाग गई। समझ आ रही बात? तो हम सिर्फ ये चीज़ लेके चलें कि नहीं कॉस्ट ही कम करनी है, नहीं, वो ज़रूरी नहीं है। ज़रूरी ये है कि आपकी एक स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, प्रॉपर स्ट्रेटेजी कॉस्ट के मामले में, और उसके हिसाब से आप कॉस्ट के बारे में क्या करें, डिसाइड करें कि आपकी कॉस्ट कितने तक लगे तो ठीक है, कितने तक का जो है कस्टमर देने को तैयार है, मार्केट के अंदर क्या डिमांड है। ट्रेडिशनल के अंदर हम क्या चल रहे थे, ट्रेडिशनल में सबसे बड़ी दिक्कत ये थी कि ट्रेडिशनल जो है पुरानी वाली जो थी उसमें सबसे बड़ी जो दिक्कत थी वो क्या थी कि वो सिर्फ इंटरनल इंफॉर्मेशन पे ज़्यादा फोकस था कि कितने लग रहे हैं, स्टैंडर्ड बनाए आपने कि दस रुपये में पेन बन जाना चाहिए, फिर जो दस दस रुपये ही लगे उसके लिए आप कोशिश करते थे, फिर दस के बजाय ग्यारह लग जाते तो फिर उसके इसके अंदर आप दुखी होते, कहते कि अरे यार ग्यारह लग गए, ठीक है, दस की जगह फिर नौ कर देते तो फिर आप खुश होते कि वाह यार बहुत बढ़िया जो है वो नौ रुपये में बन गया, और इस तरीके से आप चल रहे थे। लेकिन ये जो है स्ट्रेटेजिक कॉस्ट मैनेजमेंट ये कहता है कि भाई ऐसा करने से मतलब नहीं है, पहले आप जाके क्या करो, खुद की इन्फॉर्मेशन तो हो जो हो, उसके अलावा एक्सटर्नल इन्फॉर्मेशन भी जो क्या करो आपके पास अवेलेबल रखो। जैसे एक तो तरीका क्या है, आप सिर्फ अपनी स्टडी कर रहे हैं और अपने हिसाब से बात जो है वो तय कर रहे हैं कि भाई 140 कम से कम लेके आने, 140 प्लस आ गए तो अपन जो वो सेफ है। एक तो ये चीज़ है। दूसरा है कि आप मार्केट के अंदर देखो कि भाई जो है कट ऑफ क्या रह सकती है, किस तरीके के पेपर आए तो क्या स्थिति रह सकती है, लोग किस तरीके से तैयारी कर रहे हैं, पुराने टाइम के अंदर जो तैयारी थी उस तैयारी के अंदर और इस तैयारी के अंदर क्या क्या चेंज आई है, क्या क्या सिचुएशन आई है, तो आप दोनों इन्फॉर्मेशन जो वो प्रोवाइड करें। या फिर जैसे एक पर्सनल अगर इसका अपने इंस्टीट्यूट का ही एग्जाम्पल लें तो हम दो तरीके से जैसे कोर्स ऑफर कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए ना, एक जैसे फाइव हंड्रेड रुपीज़ के अंदर जो कोर्स जो है वो लॉन्च कर दिया, एक जो है वो टेन थाउजेंड रुपीज़ के अंदर कोर्स जो वो लॉन्च कर दिया। मान लीजिए पाँच सौ रुपये में हमको अगर कोर्स जो पब्लिश करते हैं और हम जो वो पाँच हज़ार स्टूडेंट तक अगर पाँच सौ रुपये में करते हैं तो उसके इसके अंदर पाँच हज़ार स्टूडेंट तक जो है वो पहुंच पाते हैं। तो कितना हो गया अपना भाई, ये टीचर की जो है वो इनकम की कैलकुलेशन किस किस का फेवरेट टॉपिक रहा है हमेशा से, पाँच सौ इंटू पाँच हज़ार।
पच्चीस लाख, ठीक है। और मान लीजिए दस हज़ार रुपये में अगर रखते हैं तो सौ स्टूडेंट तक ही हम अप्रोच कर पाते हैं। ये हो गया दस लाख, ठीक है, क्लियर है। अब दोनों में से अगर आप देखेंगे तो उस केस के अंदर आपको क्या लगेगा कि यार ये वाले स्ट्रेटेजी जो है वो सही है, इसमें दस लाख आ रहे हैं, इसमें पच्चीस लाख आ रहे हैं, अपने को क्या करना चाहिए, ये वाला जो है वो इसमें जाना चाहिए, इससे अपन क्या कर पाएंगे, ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट कर पाएंगे। लेकिन अगर हम सिर्फ इस चीज़ को देखेंगे ना तो हम कौन से तरीके से कर रहे हैं, हम ट्रेडिशनल के हिसाब से कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि आप शॉर्ट टर्म ही नहीं देखें, आपको क्या करना पड़ेगा, लॉन्ग टर्म भी देखना पड़ेगा कि आपने ये इतना जो है वो जैसे पाँच हज़ार लोगों को दे दिया और ये पूरा का पूरा जो एक तरीके से आपके बहुत सारे स्टूडेंट भी हो गए, फिर उस केस के अंदर आपसे अगर उनको कुछ क्वेश्चन पूछने हुए तो क्या क्वेश्चन का आप आंसर कर पाएंगे, क्या नहीं आंसर कर पाएंगे? क्या उस केस के अंदर आप कुछ ऐसा रिजल्ट जो वो कॉन्सेंट्रेट करके रिजल्ट दे पाएंगे, क्या नहीं दे पाएंगे? शॉर्ट टर्म में आपको ये ज़्यादा अच्छा लग सकता है कि भाई हाँ ये बहुत अच्छी चीज़ है और अपने को इसमें काफ़ी फ़ायदा, अपने को ये जाना चाहिए। लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म में जाएंगे तो उस केस के अंदर हो सकता है कि सेकंड वाली स्ट्रेटेजी जो वो ज़्यादा अच्छी हो कि आपने सौ स्टूडेंट लिए, सौ स्टूडेंट पे पूरी तरीके से फोकस किया और अच्छे से आपने उनको पढ़ाया और उनके हिसाब से आपने अच्छे से सिलेक्शन लिया, तो फिर उस केस के अंदर पैसा जो बाद में भी कमाया जा सकता है। समझ आ रही बात भाई? एक बार जो इंस्टीट्यूट रिजल्ट दे देता फिर उसके बाद में स्टूडेंट उसके पास आसानी से आ सकते हैं, फिर उसके बाद में भी वो अगर चाहे तो उस केस के अंदर वो है जो अपने लिमिटेड स्टूडेंट रख सकता है ताकि उसको क्या हो, उसकी एक तरीके से गुडविल क्रिएट हो। तो सिर्फ कॉस्ट और रेवेन्यू जो है वो शॉर्ट टर्म के हिसाब से ही नहीं देखा जाए, उसको लॉन्ग टर्म के हिसाब से भी देखा जाए। जैसे कि अपन बात कर रहे थे कि एयरटेल वाला जो उसने क्या किया, कॉल सेंटर जो वो कम कर दिया। अब कॉल सेंटर कम कर दिया तो कॉस्ट तो जरूर कम हुई है, लेकिन लॉन्ग टर्म के अंदर उसकी क्या हो गई, गुडविल कम हो गई, मार्केट शेयर कम हो गया, ठीक है। या फिर आप ये देखते ही हो जियो वाले अभी जो है वो ट्रू फाइव जी करके उन्होंने क्या कर रखा है, फ्री कर रखा है कि भाई जिनके पास फाइव जी हैंडसेट है वो हमारा जो है फाइव जी यूज़ कीजिए, आपसे कोई भी चार्जेज नहीं लिया जाएगा, माई जियो पे जाइएगा और उसमें एक्टिवेट कर दीजिएगा। फाइव जी नेटवर्क अगर पकड़ता है आपके तो आप अनलिमिटेड उसको यूज़ कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, एक रुपये भी आपसे चार्ज नहीं करेंगे। चल रहा है ना इस तरीके का ऑफर अभी उनका चल रहा है। तो अभी के लिए उनको क्या है, एक तरीके से लॉस हो रहा है। समझ आ रही बात? जो पुराने पहले जैसे जो सेवन नाइन्टी नाइन का रिचार्ज करवा रहा था उसने भी अब क्या करवाना शुरू करवा दिया, टू नाइन्टी नाइन का रिचार्ज करवाना शुरू कर दिया कि भाई अपने को अल्टीमेटली नेट तो यूज करने के लिए फ्री में मिल ही रहा है। तो ये शॉर्ट टर्म के हिसाब से तो इनको कॉस्ट जो क्या हो सकता है कि उनको लगे कि हमें नुकसान हो रहा है, लेकिन अगर लॉन्ग टर्म के हिसाब से देखें तो उस केस के अंदर उनको क्या होगा, इससे फ़ायदा होगा। ठीक है, शुरुआत के अंदर आए थे एयरटेल और वोडाफोन जो है वो अच्छे खासे चल रहे थे, उन्होंने क्या किया, फ्री के अंदर सिम दी, सारे के सारे कस्टमर उनके पास आ गए। उसके बाद उन्होंने क्या कर दिया, अपने जो वो प्राइजेज वगैरह जो भी नॉर्मल है वो रख दी और उसके हिसाब से उन्होंने जो है वो शुरू कर दिया। या फिर इस बार का जैसे अगर आप आईपीएल देखोगे तो आईपीएल उन्होंने क्या किया है, जियो पे फ्री जो है वो चलाया। अब जियो पे फ्री चलाया, लेकिन उसके बेसिस पे उनकी क्या हो गई, ये जो जियो सिनेमा वगैरह जो ऐप है, जो यूं ही कोई इतना डाउनलोड ही नहीं करता या इतने लोगों तक तो कभी पहुंचते ही नहीं, लेकिन अभी जो है वो आप देखोगे तो हर किसी के मोबाइल के अंदर जियो सिनेमा जो है वो अवेलेबल है। उसके अलावा उसके अंदर फिर उन्होंने क्या कर दिया, जो शो वगैरह है वो लॉन्च करने शुरू कर दिया। जैसे अभी असुर टू आ गया है, ठीक है, ये कल ही देखा जो ब्लडी डैडी करके वो आ चुका है, और कौन सा था इस पर, एक वो रणदीप हुड्डा का और आया है, इंस्पेक्टर अविनाश, ठीक है। तो इस तरीके से उन्होंने क्या कर दिया, धीरे धीरे जो है वो ये, क्योंकि अब लोगों के पास उनकी ऐप जो है वो क्या हो चुकी है, पहुंच चुकी है, तो अब वो क्या कर सकते हैं, इसके बाद में आगे वो अपना मार्केट जो वो तैयार कर सकते हैं। नहीं तो अगर जियो सिनेमा पे ये सिर्फ शो ही जो वो जारी करते तो कितनी ऐप डाउनलोड हो पाती, बिल्कुल कम हो पाती। जैसे पहले जो चल रहा था वूट चल रहा था, वूट जो है वो उसने बहुत कोशिश की लेकिन उसका इतना नहीं चला, तो उसने क्या किया, वूट के पास एक दो शो ही थे असुर वगैरह, तो उसने क्या किया, वूट को भी अपने साथ मिला लिया। समझ आ रही बात? तो इस तरीके से आपको क्या करना होगा, ये कह रहे हैं कि सिर्फ कॉस्ट कंट्रोल, एक कॉस्ट कंट्रोल और कॉस्ट रिडक्शन ऐसी छोटी जो है वो मानसिकता के साथ आप बड़ा बिजनेस जो वो नहीं कर सकते। अगर आपको बड़ा बिजनेस करना है तो उसके इसके अंदर सबसे पहले जो अब मार्केटिंग भी पढ़ते हैं तो पहले मार्केटिंग जो होती थी वो कैसे होती थी, प्रोडक्शन बेस्ड की, जितना प्रोडक्शन हुआ उतना जो हम क्या कर लेंगे बेच लेंगे, बस ज़्यादा से ज़्यादा प्रोड्यूस करो। आज के टाइम में क्या हो चुका है, कस्टमर ओरिएंटेड, कस्टमर जो वो मेन है, कस्टमर के हिसाब से क्या होगा सारी चीज़ें होगी। अब कस्टमर कह रहा है कि हमें क्वालिटी चाहिए, हम पैसा देने के लिए तैयार है, और फिर आप कह रहे हैं कि नहीं हम तो सस्ता करेंगे, सस्ता करेंगे, सस्ता करेंगे, तो उस केस के अंदर जो है वो आपका अल्टीमेटली प्रोडक्ट जो क्या हो जाएगा, मार्केट से बाहर हो जाएगा। तो यहाँ पर स्ट्रेटेजिक कॉस्ट मैनेजमेंट वर्ड का मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि जब आप अपनी स्ट्रेटेजी डिसाइड कर रहे हैं उसके अंदर कॉस्ट के इंफॉर्मेशन जो है उसको भी क्या कीजिएगा, इंक्लूड कीजिएगा, ताकि आपकी क्या होगी, एक अच्छी स्ट्रेटेजी जो वो बनेगी। भाई कॉस्ट के केस के अंदर आप किस तरीके से जो वो मार्केट के अंदर जाएंगे, किस तरीके से मार्केट के अंदर लीड करेंगे, वो सारी सारी चीज़ आपकी जब स्ट्रेटेजी डिसाइड कर रहे हो वहीं पर जो वो आपको ये डिसाइड करना होगा। यहाँ पर दो तीन वर्ड और आएंगे जो कि छोटे छोटे, बाकी है बहुत छोटा सा और बहुत ही ईजी सा टॉपिक है। केस बेस्ड क्वेश्चन जो वो आते हैं।
एक होता है पोजिशनिंग। पोजिशनिंग क्या होता है कि आप अपने को पहले जो है वो आपका प्रोडक्ट आप मार्केट के अंदर किस पोजीशन पे रखना चाहते हैं ये आप पहले से तय करें। जैसे कि रजनीगंधा डबल जीरो आप जानते ही हैं, ठीक है, ये इनका एक पच्चीस रुपये का इनका जो वो सेट आता है मान लीजिए, ठीक है। अब ये क्या है, इनका एक प्रीमियम प्रोडक्ट है। सर आपको यही एग्जाम्पल याद है, यही आ रहा है भाई अभी, ये इनका क्या है, एक प्रीमियम प्रोडक्ट है। बिजनेस की स्ट्रेटेजी, भाई यहाँ घर की स्ट्रेटेजी तो बनाएंगे नहीं, बिजनेस की बनाएंगे। समझ आ रही बात भाई, किसकी स्ट्रेटेजी की बात कर रहे हैं, बिजनेस की स्ट्रेटेजी की बात कर रहे हैं। जब बिजनेस की स्ट्रेटेजी बनाओ वहां पर कॉस्ट के इन्फॉर्मेशन को भी साथ लेके चलो। और वो कह रहा है कि जब आप मेन ओवरऑल बिजनेस की स्ट्रेटेजी बना रहे हो उस वक्त कॉस्ट की भी स्ट्रेटेजी साथ बनाओ। कॉस्ट ऐसा नहीं कि पहले क्या होता था कि हम स्ट्रेटेजी डिसाइड कर लेते थे, फिर उसके हिसाब से जितना जो कॉस्ट बन जाता फिर उसके हिसाब से क्या करता, बाकी बचता वो प्रॉफिट जो होता। लेकिन ये कह रहे हैं कि आज के टाइम में आप कितने में प्रोडक्ट, क्योंकि मार्केट के अंदर कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, तो आपको शुरुआत से ही कितने में आप प्रोडक्ट बना सकते हो, मार्केट कितने में उसको जो वो लेगा। पहले के टाइम में जो बहुत ज़्यादा समय तक क्या चलता था, प्राइस गिवर रहे थे, जो भी बिजनेसमैन थे वो सारे सारे क्या थे, प्राइस गिवर थे कि मैंने प्रोडक्ट बनाया, मैं उसे पच्चीस में बेचना चाहता हूँ, पच्चीस में बेच पाता था। तो वहाँ जो है वो क्या थे, प्राइस गिवर थे। जैसे रेडियो के केस के अंदर आप देखोगे तो पहले रेडियो जो एक चलता था फालना कंपनी का और एक दो एक नागफाल और ये एक दो कंपनी के ही, दो कंपनी के जैसे प्रोडक्ट थे। तो उस केस के अंदर वो जो प्राइस रखते उसके हिसाब से क्या होता, मार्केट जो उसको परचेज कर लेता। अभी जो जैसे आप टी अभी रेडियो के बजाय टीवी आ चुके हैं, तो टीवी के केस के अंदर बहुत सारे ब्रांड जो वो आ चुके हैं। अब यहाँ पर जो आप ये नहीं कह सकते कि मैं जितने में बेचना चाहूँ उतने में बेच दूँ, तो यहाँ पर आपको पहले से तय करना होगा कि आप कितने में प्रोडक्ट बना देंगे, उसमें कितना प्रॉफिट जोड़ के आपको कितने में बेचना है। समझ आ रही बात? तो आप जब स्ट्रेटेजी डिसाइड कर रहे हो तो बाकी ओवरऑल स्ट्रेटेजी जो भी मार्केटिंग आपकी स्ट्रेटेजी जिस तरीके की, प्रोडक्शन स्ट्रेटेजी जिस तरीके की है, वो सारी सारी डिसाइड कर रहे हो, उस वक्त आपकी कॉस्ट की स्ट्रेटेजी भी साथ ही साथ जो वो डिसाइड कीजिएगा। समझ आ रही बात? तो पोजिशनिंग क्या होता है, जैसे रजनीगंधा का एक प्रोडक्ट है रजनीगंधा डबल जीरो, जो कि उनका मेन आता है, जो कि पच्चीस रुपये में आता है, ठीक है, वो उनका प्रीमियम प्रोडक्ट है। अब ये जो है, हाँ, टारगेट कॉस्टिंग और ये सारे सारे जो नए कॉन्सेप्ट इसके अंदर फिर आ गया है। अब यहाँ पर समझिएगा, ये जो है ये इनका क्या था, एक प्रीमियम प्रोडक्ट था। अब इन्होंने अगर आप तानसेन देखेंगे तो तानसेन जो है उसका कभी पाउच लेके उसको चेक कीजिएगा, उसमें लिखा है a product of रजनीगंधा, ठीक है। इससे पहले उन्होंने, अगर आपको पता हो तो उस केस के अंदर उन्होंने क्या किया था, एक रजनीगंधा का छोटा सा पाँच रुपए का एक पैकेट जो है वो पाँच रुपए का एक, हाँ जी भाई, इसके अंदर सब कुछ आता है। स्ट्रेटेजी बनाना मतलब क्या है, इसमें सारी इन्फॉर्मेशन आएगी, इसमें आप कुछ ये कह ही नहीं सकते कि ये नहीं आएगा या वो नहीं आएगा, इसमें सब कुछ आएगा। समझ आ रही बात? क्योंकि आप स्ट्रेटेजी जैसे भाई, जैसे आप assistant professor ABST की अगर तैयारी कर रहे हैं तो उस केस के अंदर सारी इन्फॉर्मेशन जो आप यूज करेंगे, पुराना कट ऑफ कैसा था, पुराना पेपर कैसा था, कितने स्टूडेंट ने एग्जाम दिया था, उस वक्त की सिचुएशन क्या थी, स्टूडेंट को पढ़ने के लिए टाइम जो वो कितना, स्टूडेंट को टाइम जो है वो कितना मिला वगैरह वगैरह, ये सारी चीज़ें। अरे यूँ यूँ कहना कि ये जो है वो हम तो वो क्या कर रहे हैं, प्रोजेक्ट दे रखा है, प्रोजेक्ट के बारे में जो स्टडी कर रहे हैं। उन्होंने जैसे ये क्या किया था, पाँच रुपये में उन्होंने अपना एक जो वो पाउच निकाला था, लेकिन ये मार्केट के अंदर फ्लॉप हो गया। रीजन क्या है, क्योंकि इनकी पोजिशनिंग ऐसी नहीं थी। इनकी पोजिशनिंग जो थी वो कैसी थी, प्रीमियम पोजिशनिंग थी। क्योंकि रजनीगंधा खाने वाले को लगना चाहिए कि दुनिया जो उसके कदमों में है, अगर उसको ये लग ही नहीं रहा है तो उसके इसके अंदर वो उसे क्यों खरीदेगा। समझ आ रही बात भाई? वो दूसरा कोई और जो है वो खरीद लेगा पान मसाला, वो ये रजनीगंधा ही क्यों खरीदेगा। तो उसको रजनीगंधा खाने में मजा तब आ रहा है क्योंकि वो प्रीमियम है, ज़्यादा महंगा है। और जब वो रजनीगंधा उसको लगता है कि जब वो रजनीगंधा फाड़ के खा रहा है तो दुनिया जो देख रही है वाह यार क्या आदमी है रजनीगंधा खा रहा है, ये जो उसका फील है वो उसके लिए जो है वो चीज़ कर रहा है। अब वही जो है एक पास में जो कोई और नॉर्मल आदमी वो भी जो है वो ये कि ये चीज़ जो वो खरीद के उसे हम्म हाँ, तो ये जो है ये प्रीमियम प्रोडक्ट था। अब उन्होंने इसी को रजनीगंधा नाम से पाँच रुपए में रजनीगंधा, अब जैसे मान लीजिए मेरे को रजनीगंधा खानी है और मेरे को लग रहा है कि मैं रजनीगंधा इस वजह से खा रहा हूँ क्योंकि एक तो आदत लगी है जो तो है, उसके अलावा मैं ये भी बताना चाह रहा हूँ भाई मैं पैसे वाला हूँ, मैं गरीब नहीं हूँ, मेरे को गरीब मत समझना। अब मेरे पास जो एक कोई नॉर्मल आदमी है वो भी जो है वो ये कि ये रजनीगंधा जो खा रहा है तो फिर मेरे को उसमें वो फील आएगा ही नहीं। तो उन्होंने जो दूसरा प्रोडक्ट और इस तरीके से जब फ्लॉप हुआ तो उन्होंने क्या किया, दूसरा जो प्रोडक्ट निकाला उन्होंने तानसेन, उसके अंदर बिल्कुल छोटा सा लिखा है प्रोडक्ट ऑफ रजनीगंधा। बाकी इसकी ब्रांडिंग अलग हुई, इसकी मार्केटिंग अलग हुई, इसकी सब कुछ जो वो अलग हुई। और ये जो है ये क्या किसके लिए रहा, ये नॉर्मल कस्टमर के लिए रहा। समझ पा रहे हो बात? तो आपको पहले तो ये चीज़ पता होनी चाहिए।
हाँ, इंटरनल सेटिस्फेक्शन। तो ये जो है ये आपको पहले तो पता होना चाहिए कि आपका प्रोडक्ट जो किस तरीके से पोजिशनिंग करनी है, किस तरीके का आपको प्रोडक्ट जो मार्केट के अंदर लेके जाना है। समझ आ रही बात? फिर इसके अंदर और क्या क्या चीज़ें करेंगे, बिल्कुल सिंपल सही है इसके अंदर। फिर जो आप क्या करोगे, कॉस्ट ड्राइवर एनालिसिस। ये कह रहे हैं कि कॉस्ट कम करना कोई ज़रूरी नहीं है, सिर्फ कॉस्ट कम करो या कॉस्ट कंट्रोल करो, रिड्यूस करो, सिर्फ यही टारगेट नहीं है। आप जो है हर एक्टिविटी जो भी है आपकी, उन एक्टिविटी का क्या करो, कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करो। ठीक है, ये कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करो, फिर उसके बाद में डिसाइड करो कि भाई ये जो है वो एक्टिविटी इसके अंदर जोड़ी जाए या नहीं जोड़ी जाए। जैसे कार है उसके अंदर जो सनरूफ जो वो रखा जाए या नहीं रखा जाए, तो उसकी कॉस्ट क्या लग रही है। जैसे कॉस्ट पाँच हज़ार लग रही है और उससे कस्टमर को वैल्यू कितनी है या कस्टमर उसके लिए कितना देने को तैयार है, मान लीजिए दस हज़ार देने को तैयार है, तो सनरूफ जोड़िए। अगर पाँच हज़ार रुपये लग रहे हैं और उससे उसको वैल्यू जो चार हज़ार रुपये मिल रही है तो उस केस के अंदर उसे मत जोड़ो। समझ आ रही बात? जैसे स्कॉर्पियो जो उसने नहीं जोड़ा, क्योंकि स्कॉर्पियो को लगता है कि उसके जो कस्टमर है वो वैसे है ही नहीं जिनको सनरूफ से जो बाहर निकल के जो ये इस तरीके से करना है कि भाई जो है सनरूफ से बाहर निकल के वो बताए लोगों को, क्योंकि उनको लगता है कि मेरे कस्टमर जो है स्कॉर्पियो को लगता है कि भाई मेरे जो कस्टमर है जो खरीद रहा है उसका अपने आप में वट जो है वो बन रहा है, सिर्फ स्कॉर्पियो लेने मात्र से उसका जो है उसकी वो दाग जम रही है, तो फिर वो सनरूफ वाला फीचर क्यों ऐड करेगा। और वो उस, उसको लगता है कि भाई मेरा प्रोडक्ट जो वो एक ऑफ रोड प्रोडक्ट है जो कि एक तरीके से हल्क प्रोडक्ट है, तो मैं उसको इस तरीके से ये सिटी टाइप के जो क्यों उसके अंदर ऐड करूं। समझ आ रही बात? तो वो कह रहा है कि हर एक्टिविटी जो उसका क्या करो, कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करो, फिर पता करो कि आपके उस एक्टिविटी से कॉस्ट कितनी लग रही है और उससे उसको कितना फायदा मिल रहा है। समझ आ रही बात? और हर जो कॉस्ट ड्राइवर है उसका जो वो स्टडी करो। इसको एक और तरीके से भी कह सकते हैं कि अपन वैल्यू चेन एनालिसिस जो है वो कीजिए कि आपका जो टोटल प्रोसेस है उसके अंदर हर प्रोसेस में कितनी वैल्यू ऐड हो रही है और उसकी कितनी कॉस्ट लग रही है, वो सारी की सारी। ये एक तरीके से कॉस्ट ड्राइवर एनालिसिस के जैसा ही, इसके अंदर कोई खास चेंज है नहीं। तो इस तरीके से आप पूरा पूरा क्या कीजिएगा, आप स्टडी कीजिएगा, तब आप जो आप डिसाइड कर पाएंगे कि आपको करना चाहिए प्रोडक्ट जो है वो इस तरीके से ये वाली एक्टिविटी उसमें ऐड करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, कॉस्ट ड्राइवर जो है वो इंक्रीज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। और इस हिसाब से आप अगर कॉस्ट के बारे में बात करोगे, एक स्ट्रेटेजी के तौर पे बात करोगे, तो उस केस के अंदर आपको क्या होगा, फ़ायदा मिलेगा। तो ओवरऑल आपको समझ आ रहा है कि भाई जो अपना ट्रेडिशनल था उसका मेन फोकस जो था वो सिर्फ और सिर्फ कॉस्ट कंट्रोल और कॉस्ट रिडक्शन पे था, जो कि सिर्फ और सिर्फ इंटरनल इंफॉर्मेशन के हिसाब से देख के कहता है कि भाई कम से कम में सस्ते के अंदर बनाना है। जबकि ये कह रहा है कि नहीं, सस्ते में बनाना जरूरी नहीं है, मार्केट देखो, मार्केट के अंदर इसके लिए जो कस्टमर कितना देने के लिए तैयार है उसके हिसाब से आप अपने स्ट्रेटेजी तैयार करो, आपके प्रोडक्ट की जो है वो ओवरऑल स्ट्रेटेजी हो उसके हिसाब से। अब आप पैसा ज़्यादा ले रहे हो तो उस केस के अंदर उनको फीचर्स जो वो ज़्यादा दो, तो उस केस के अंदर कॉस्ट जो है भाई, जैसे एप्पल जो है, एप्पल का मोबाइल ऐसा थोड़ी है कि उसका जैसे डेढ़ लाख में बेच रहा है तो उसकी कॉस्ट ज़्यादा लग रही है, वो उसके अंदर चीज़ें जो है वो ज़्यादा प्रीमियम इस्तेमाल करेगा क्योंकि उसको पता है कि उसके कस्टमर जो है, अभी नोट्स में आ जाएगा सर। वैल्यू चेन एनालिसिस के अंदर क्या करेंगे अपन, जितनी भी जो पूरा अपना प्रोसेस है उसके अंदर क्या करेंगे, हर प्रोसेस की हर एक्टिविटी पे वैल्यू जो है उस कितनी ऐड कर रहा है और कितनी नहीं कर रहा है। ये दोनों वैसे एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग वाले सेम ही है कि भाई जो नॉन वैल्यू एडेड एक्टिविटी है उनको क्या करेंगे, रिमूव करेंगे, और जो वैल्यू एडेड एक्टिविटी उनको क्या करेंगे। हाँ, कस्टमर जो है हम हमें पहले ये तय करना होगा कि हम हमारे प्रोडक्ट को कस्टमर की नज़र के अंदर किस तरीके से पोजीशन करना चाहते हैं। समझ आ रही बात? जैसे कि क्या हम उसे एज ए प्रीमियम प्रोडक्ट रखना चाहते हैं, एज ए यूटिलिटी प्रोडक्ट रखना चाहते हैं, as a cost efficient product रखना चाहते हैं। समझ आ रही बात? भाई चाइना के प्रोडक्ट जो बन रहे हैं वो क्या कह रहे हैं कि हम सारे फीचर्स दे रहे हैं, यूटिलिटी आपकी सारी कंप्लीट हो रही है और बहुत कम रेट के अंदर, ठीक है। वो उनकी स्ट्रेटेजी है, उनकी पोजीशनिंग किस तरीके से होगी उसी तरीके से होगी। एप्पल क्या कह रहा है कि नहीं, हम पैसा ज़्यादा लेंगे लेकिन प्रोडक्ट जो हम देंगे वो सबसे बेस्ट देंगे, उसके अंदर जो चीज़ें होगी वो सारी की सारी बेस्ट होगी। तो अब यहाँ पर क्योंकि वो कस्टमर से पैसा ज़्यादा लेने के लिए तैयार है तो वो फिर उसके अंदर फिर वो कॉस्ट कंट्रोल करने के बारे में नहीं सोचेंगे उसके अंदर यहाँ बचा लें यहाँ बचा लें, वो क्वालिटी के बारे में ज़्यादा सोचेंगे कि जितना बेस्ट से बेस्ट जो क्वालिटी दिया जा सकता है, जितने प्रीमियम चीज़ें जो उसके अंदर ऐड की जा सकती है उतनी ऐड की जाए। और वो इसके लिए क्या करेगा, कोशिश करेगा कि भाई ऐसा नहीं हो कि एप्पल का प्रोडक्ट ख़राब हो, ज़्यादा सर्विस सेंटर पे जाना पड़े। वो शुरुआत से ही उसके लिए क्या करेगा, ध्यान रखेगा, आफ्टर सेल सर्विस जो बढ़ाएगा, ये सारी चीज़ें जो वो करेगा। पोजिशनिंग का मतलब एक तरीके से यूँ समझ लीजिए हम कस्टमर की नज़र में कैसा दिखना चाहते हैं। समझिएगा, जैसे एक तो हम ये देखना चाहते हैं, जैसे हम ये शो करना चाहते हैं कि हमारा जो प्रोडक्ट है वो बहुत सस्ता है और इसे हर कोई अफोर्ड कर सकता है, जो चाहे वो उसको अफोर्ड कर सकता है।
दूसरा, हम जो है जैसे आप साबुन का केस के अंदर देखिएगा, लाइफ बॉय जो है वो अपने ऐड कैसे करता है कि 99.99% कीटाणुओं से सुरक्षा, मतलब कि हम किस तरीके का बता रहे हैं, डिटॉल या ये दोनों, तो ये किस तरीके से बता रहे हैं कि भाई हम जो है ये अगर साबुन आप यूज करेंगे तो आपको रोग जो है वो कम लगेंगे। क्लियर है, ये इसकी पोजीशनिंग हो गई, ये सेम ये ये बात कर रहा है। दूसरा पियर्स का अगर आप ऐड देखेंगे तो छपाक चाहिए करके ऐसा ऐड आता था जिसके अंदर वो आंखों में जो है वो साबुन चला जाता था, फिर जो भी उसके जो आंसू नहीं आते और मतलब उसको जलन नहीं होती, तो वो कहता था कि हम जो है वो ग्लिसरीन नहीं निकालते, इस वजह से हमारा प्रोडक्ट ऐसा है। तो वो उस तरीके से पोजिशनिंग करना चाहते हैं और वो उसको महंगा रख रहे हैं। उसी केस के अंदर लक्स देखोगे तो वो कह रहा है कि भाई हम सस्ते के अंदर जो क्वालिटी दे रहे हैं, समझ आ रही बात। तो ये हर कोई जो है वो अपने हिसाब से अपने प्रोडक्ट को पहले से एक इमेज इमेज जो है वो मार्केट के अंदर क्रिएट करेगा कि हमारा प्रोडक्ट इस कैटेगरी के अंदर आएगा। समझ आ रही है बात भाई, समझ आ रही है? बाकी है पूरा थ्योरेटिकल और क्वेश्चन इसके जो आएंगे वो वैसे ही आप सही कर लोगे, बस थोड़ा सा इसको इंट्रोडक्शन यूनिट नोट्स भाई कर लिए थे सारे डाउनलोड?
एक सेकंड, इसका क्वेश्चन कौन सा था वो देख लेते हैं, एक मिनट है ना। हम्म, ये इससे डायरेक्ट इससे नहीं, परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन से था। देखो भाई, ये कह रहे हैं कि स्ट्रेटेजिक कॉस्ट मैनेजमेंट जो वो आया क्यों। सबसे पहले तो limitation of traditional cost management. जो ट्रेडिशनल कॉस्ट मैनेजमेंट था वो एक तरीके से उसका मैनेजर क्या था, एक कंजूस आदमी जो जिस तरीके से मान लीजिए जो हर चीज़ में क्या कर रहा था, मना कर रहा था कि भाई नहीं ये नहीं लेना, ये नहीं लेना, कोई भी चीज़ परचेज करने से पहले वो क्या कह रहा था कि नहीं ये नहीं करना, ये नहीं करना। तो उससे क्या हो रहा था, अल्टीमेटली का जो फर्म है वो लॉन्ग टर्म के हिसाब से नुकसान में जा रही थी। शॉर्ट टर्म के हिसाब से ज़रूर उसको फ़ायदा हो सकता है, जैसे कि अपन कह रहे थे कि एयरटेल के अंदर उन्होंने क्या कर दिया, कॉल सेंटर जो क्या कर दी, कम कर दी। तो शॉर्ट टर्म में तो उनको फ़ायदा दिख रहा था, इस वजह से ये कर रहे थे, बाकी वाले इनके जो है वो बात मान रहे थे। लेकिन थोड़े समय बाद पता चला कि लॉन्ग टर्म के अंदर इसका बहुत ज़्यादा नुकसान होने लग गया। तो उन्होंने कहा कि एक तो ये लिमिटेशन थी और दूसरा विजन, मिशन एंड ऑब्जेक्टिव, जो फर्म जहाँ जाना चाहती है वहाँ पर जाने के लिए उसको क्या करना होगा भाई, अल्टीमेटली जैसे आप अभी स्टडी कर रहे हैं तो आपका उस केस के अंदर आपका एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव है कि भाई मुझे जो वहाँ तक पहुँचना है, ये एग्जाम जो मुझे क्या करना है, क्रैक करना है। तो उसके लिए आप क्या करोगे, अपने जो भी स्ट्रेटेजी है वो डिसाइड करोगे। तो वहाँ तक जाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, लंबा देखना पड़ेगा। जैसे एग्जाम मान लीजिए जुलाई अगस्त के अंदर, सॉरी अक्टूबर नवंबर के अंदर एग्जाम होंगे, तो आपको वहाँ तक के हिसाब से, उस एग्जाम तक के हिसाब से आपके पास टाइम कितना है, आपके पास रिसोर्सेज क्या है, कौन से रिसोर्सेज चाहिए, वो सारे के सारे आपको डिसाइड करने होंगे। आप इस पर्टिकुलर एक हफ्ते का जो वो डिसीजन लेके नहीं चल सकते। आपको समझिएगा, एक तो आप क्या करोगे, आप क्या कहोगे कि भाई जैसे मुझे जो है वो एग्जाम से पहले पहले फाइव टाइम तो मुझे क्या करना है, रिवीजन करना है, ठीक है। उसके अलावा मुझे मान लीजिए सिक्स थाउजेंड लगभग एमसीक्यू जो प्रैक्टिस करने हैं, ये तो मेरा है बेयर मिनिमम, ये चीज़ें तो मेरी होनी ही चाहिए, ये आपने टारगेट रखा है, ठीक है। अब इस टारगेट के हिसाब से आप छोटे टारगेट रखोगे कि भाई जैसे जून एंड तक मेरा ये ये सब्जेक्ट जो कंप्लीट हो जाने चाहिए कि भाई एफएम जो है वो उसका एक बार रिवीजन हो जाना चाहिए, कॉस्ट का एक बार रिवीजन हो जाना चाहिए, कॉस्ट अकाउंटिंग का, फाइनेंशियल अकाउंटिंग का एक बार रिवीजन हो जाना चाहिए, कॉर्पोरेट अकाउंटिंग का एक बार रिवीजन जो वो हो जाना चाहिए, स्टेट्स जो उसका एक बार रिवीजन हो जाना चाहिए, इनकम टैक्स का एक बार रिवीजन यहाँ तक हो जाना चाहिए। फिर उसके बाद में जुलाई के अंदर जो है मेरा इस इसका एक बार रिवीजन हो जाना चाहिए, अगस्त के अंदर जो मेरा ये चीज़ हो जानी चाहिए, ये एमसीक्यू जो है इतने प्रैक्टिस हो जाने चाहिए, सितंबर के अंदर मेरे ये इतने इतने एमसीक्यू प्रैक्टिस हो जाने चाहिए। तो ये सारा सारा आपका क्या है, ओवरऑल जो आप लॉन्ग टर्म के अंदर जहाँ जाना चाहते हो ना, वहाँ तक जाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सिर्फ शॉर्ट टर्म जो वो देख के नहीं चलना पड़ेगा। समझिएगा, जैसे कोचिंग इंस्टीट्यूट के अंदर मान लीजिए अगर हम ये निर्णय करेंगे भाई हमें जो पैसा कमाना है और हम यही कर लेंगे भाई इसी साल के अंदर पैसा कमाना, ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाना है, तो हम क्या करेंगे, कोर्स जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा कोर्स बना के सब कुछ जो वो भेज देंगे। जैसे कि अभी पर्टिकुलर जैसे दो चार कोर्स तो ऐसे हैं जिनको अपन अगर बनाए तो उसके इसके अंदर कोई एक्स्ट्रा एफर्ट जो वो लगने ही नहीं है, लेकिन शॉर्ट टर्म के अंदर ये फ़ायदा देगा, फिर कल को अगर हम उनका ध्यान नहीं देंगे तो फिर लॉन्ग टर्म के अंदर क्या होगा, ये जो वो नुकसान देगा। तो अल्टीमेटली हमें कहाँ पहुँचना है ये आपको सबसे पहले पता होना चाहिए। तो जहाँ आपको पहुँचना है वहाँ पर आपको ये जो ट्रेडिशनल कॉस्ट अकाउंटिंग है ना, ये वहाँ पर आपको नहीं ले जा सकती, ये आपको क्या करेगी, बीच में ही कहीं डुबा देगी सस्ते के चक्कर में। तो आपका ओवरऑल जो विजन, मिशन या ऑब्जेक्टिव जो भी है, विजन सबसे बड़ी टर्म है, उसके अंदर मिशन आता है और उसके अंदर ऑब्जेक्टिव आता है, ऑब्जेक्टिव जो शॉर्ट टर्म होता है। तो उसके हिसाब से आप जब आ, आपके प्रोडक्ट को या अपनी कंपनी को जब मार्केट के अंदर ले जाना चाहते हो तो वहाँ पर आपको ये ट्रेडिशनल वाला जो है उसकी कुछ लिमिटेशन थी, वो आपको वहाँ नहीं ले जा पा रही थी। तो उस हिसाब से आप क्या करते हैं, वहाँ तक पहुँचने के लिए आप क्या करेंगे, अलग अलग स्ट्रेटेजी डिसाइड करेंगे। वहाँ स्ट्रेटेजी जब डिसाइड करते हो ना, उस स्ट्रेटेजी डिसीजन के अंदर जो क्या कीजिएगा, कॉस्ट जो है उसको भी साथ रखिएगा और वहाँ पर कॉस्ट मैनेजमेंट भी साथ में रखिएगा। इस कारण से जो क्या हुआ, इस स्ट्रेटेजी कॉस्ट मैनेजमेंट का जो आई ये लोगों के नज़र में कि भाई हाँ अब स्ट्रेटेजिक कॉस्ट मैनेजमेंट करना चाहिए। स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट कॉस्ट मैनेजमेंट करते कैसे? एक स्ट्रेटेजिक पोजीशनिंग होती है, कॉस्ट ड्राइवर एनालिसिस होता है, वैल्यू चेन एनालिसिस होता है, अपन ये आगे डिटेल में पढ़ेंगे। उसके लिए strategic framework for value chain analysis है, ये इसमें तीन पॉइंट और इसमें तीन पॉइंट, ये अपन आगे डिटेल के अंदर देखेंगे। इसमें थोड़ी थ्योरी जो वो ज़्यादा लिखी है। देखो ट्रेडिशनल कॉस्ट मैनेजमेंट जो है उसमें क्या दिक्कतें थी, किस कारण जो है उसकी लिमिटेशन हम कह रहे हैं, तो क्या लिमिटेशन थी। सबसे पहला तो उसका क्या था, वो शॉर्ट टर्म आउटलुक था कि कॉस्ट जो वो इस साल तो ये कम कर देता, ठीक है। हाँ, तो ट्रेडिशनल कॉस्ट मैनेजमेंट के अंदर क्या था, उसकी दिक्कतें क्या थी। सबसे पहले तो वो क्या कह रहा था कि भाई शॉर्ट टर्म आउटलुक था कि भाई इस साल कॉस्ट कम करनी, ये इस तरीके की बातें कर रहा था। दूसरा क्या था, ये रिएक्टिव अप्रोच था। रिएक्टिव अप्रोच कैसे था कि मार्केट के अंदर किसी ने सस्ता दिया तो फिर अपन भी क्या करते, सस्ता बन देने की कोशिश करते, प्रोएक्टिव नहीं थे। रिएक्टिव जो किस तरीके से होता है समझिएगा। एक अगर आप कभी इनको सदगुरु वगैरह इनको सुनते हो तो उनकी जो है वो आ, वो एक लाइन बोलते हैं, never give your remote control to anyone else, कि आप अपना रिमोट कंट्रोल किसी और को मत दीजिए कि भाई कोई किसी ने आके आपको क्या कर दिया, आपकी तारीफ कर दी, आप खुश हो गए, पूरे दिन जो है वो अच्छे मूड के अंदर घूम रहे हैं। किसी ने आके कह दिया कि वाह यार कितना जो तुम समझदार हो, कितने जो तुम जो है वो दिखने में अच्छे हो, तो फिर वो पूरे दिन खुश होकर बैठा है। और किसी दिन दूसरे दिन आके कहा कि यार कितनी भूंडी शक्ल है, इससे इससे बेकार शक्ल तो मैंने देखी नहीं, ऐसी शक्ल के साथ तुम चल कैसे लेते हो और क्या दिमाग दिया, इससे बेवकूफ़ तो कुछ है ही नहीं, और फिर पूरे दिन जो रोने लगे। तो ये क्या एक रिएक्टिव अप्रोच है, आगे वाला जिस तरीके से आपको चला रहा है उस तरीके से चल रहे हैं। वैसा वैसा जो ट्रेडिशनल जो था उसके अंदर क्या करते थे, मार्केट के अंदर जैसे किसी ने सस्ता दिया तो फिर आप क्या करते और सस्ता देने की कोशिश करते। जबकि एक्चुअल में क्या होना चाहिए, आपकी चाल अपने हिसाब से होनी चाहिए कि भाई आपका जो पोजीशनिंग है उसके हिसाब से ही जो आपकी प्राइस डिसाइड होनी चाहिए और उसी के हिसाब से आपको चलना चाहिए। एक्सटर्नल इन्फॉर्मेशन वगैरह सारी कंसिडर करके आप स्ट्रेटेजी डिसाइड कीजिए, लेकिन आप पर्टिकुलर रिएक्टिव मोड के अंदर नहीं चलें कि भाई मार्केट के अंदर ये इतने मिल रहा है तो अपन भी इतने में देंगे, ये इतने मिल रहा है तो अपन भी इतने में देंगे। आपकी एक पर्टिकुलर स्ट्रेटेजी और पर्टिकुलर पोजीशन होनी चाहिए। Limited focus on the review and improvisation. Improvisation की बात ही नहीं कर रहा था ये, तो क्या कह रहा था कि जो है उसको क्या करो और कम से कम करो, कॉस्ट जो कम से कम करो। और ये ये जो है यूँ समझ लीजिएगा, ये जो ट्रेडिशनल जो था ना वो एक तरीके से कंपनी के अंदर ही बैठा रहता था, वो जो है वो सिर्फ और सिर्फ सस्ता करने के चक्कर में ही रहता था। तो वो ना वो कंपटीशन देख रहा है, ना वो मार्केट ग्रोथ देख रहा था, ना कस्टमर की रिक्वायरमेंट देख रहा था, कस्टमर जो इस हमारे प्रोडक्ट से खुश है या नहीं है वो सारी चीज़ें नहीं देख रहा था। उसको जैसे ही लगा कि इसको और सस्ते तरीके से किया जा सकता है तो और सस्ते तरीके से कर देता।
जबकि कस्टमर जो उसके लिए एक्स्ट्रा पे करने को भी तैयार, उसको इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फिर भी अपन क्या कर रहे हैं, सस्ता कर रहे हैं। तो वो मार्केट के अंदर जो है स्टडी कर ही नहीं रहा था। मार्केटिंग भी अगर आपने नेट के अंदर पढ़ी होगी तो मार्केटिंग के अंदर भी क्या कहा जाता है कि मार्केटिंग अभी जो शुरू होती है वो किससे होती है, कस्टमर से शुरू होती है। पहले जो प्रोडक्शन से शुरू होती थी वो अब कस्टमर से शुरू होती है। कस्टमर क्या चाहता है वो सबसे प्राइम चीज़ है, उसके हिसाब से आपको क्या करना होगा, सारी चीज़ें करनी होगी। जबकि ये जो है वो कस्टमर वगैरह, कस्टमर के सेटिस्फेक्शन वगैरह जो है उनको ऊपर ध्यान नहीं देता था। और excessive focus on cost reduction, पूरे दिन रोता रहता था कि पैसा जो कम खर्च करो, पैसा कम खर्च करो, पैसा कम खर्च करो। Ignore dynamics of the marketing and economics, और मार्केटिंग वगैरह के जो फायदे लिए जा सकते हैं, इकोनॉमिक्स वगैरह के जो फायदे लिए जा सकते हैं, वो सारे सारे ये क्या कर देता था, इग्नोर कर देता था, क्योंकि ये जो अपने एक तरीके से कंपनी के अंदर कमरे के अंदर ही बैठा रहता था। समझ आ रही बात भैया, क्लियर है ये यहाँ तक कि कंज्यूमर जो आज के टाइम के अंदर किंग है। क्लियर है भाई यहाँ तक का? उस कारण जो है क्या हुआ, ये स्ट्रेटेजी कॉस्ट मैनेजमेंट जो आया। इसमें थोड़ा सा मैंने थ्योरी जो ज़्यादा लिखी है, रीज़न ये है क्योंकि ये थ्योरेटिकल है तो इसमें थोड़ा सा आप पढ़ोगे तो आपको एक बार वापस ओवरऑल ज़्यादा समझ आएगा। In the modern business environment it is not sufficient to control cost and business must focus on the manage cost strategy. वो कह रहा है कि सिर्फ कॉस्ट कंट्रोल करना जो है वो आज के टाइम के अंदर जो वो उससे काम नहीं चलेगा, उसके बजाय आपको क्या करनी पड़ेगी, कॉस्ट के लिए प्रॉपर स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। आपको पर्टिकुलर पता होना चाहिए कि ये जो कितने में बनना चाहिए, किस क्वालिटी का प्रोडक्ट जो बनना चाहिए, हम मार्केट के अंदर इसको किस तरीके से इस प्रोडक्ट को जो अप्रोच करने वाले हैं, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि हर जो सस्ता प्रोडक्ट हो उसी को कस्टमर मिले। कई चीज़ें ऐसी है जो प्रीमियम हो उसी कारण जो क्या होती है उसके खरीदार होते हैं। भाई कहते हैं कि कोहिनूर हीरा जो है वो बहुत ज़्यादा महंगा है। अब कोहिनूर हीरा बहुत ज़्यादा महंगा है इस वजह से क्योंकि उसकी अवेलेबिलिटी इतनी पूरी दुनिया में वो एक ही अवेलेबल है, इस वजह से वो इतना ज़्यादा महंगा या अनमोल कह सकते हैं। तो हम ये नहीं कह सकते कि सिर्फ कॉस्ट कंट्रोल करके ही मार्केट में हम क्या कर सकते हैं, लीड कर सकते हैं। वो ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ कॉस्ट कंट्रोल से ही हम लीड करें। जो पर्टिकुलर क्वालिटी चाहिए, जो मार्केट पर्टिकुलर क्वालिटी डिमांड कर रहा है, वो क्वालिटी अगर हम प्रोवाइड करेंगे, उस पर्टिकुलर क्वालिटी प्रोवाइड करने में अब अगर आप कॉस्ट कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे तो फिर वो क्वालिटी प्रोवाइड नहीं कर पाएंगे। तो जो मार्केट के अंदर जिस क्वालिटी की रिक्वायरमेंट है वो क्वालिटी आपको देनी है, तो उसके हिसाब से आपको क्या करनी पड़ेगी, एक पर्टिकुलर कॉस्ट स्ट्रेटेजी जो वो बनानी होगी। जैसे कल को एप्पल जो क्या कर दे, ये उसमें से जो कुछ कंपोनेंट है जैसे उसका आईसीयू वगैरह जो है वो क्या कर दे, सस्ता लगाना शुरू कर दे। जैसे उन्होंने अभी नया जो एम वन चिप लगाया था, जैसे ये आईपैड वगैरह है, उनके अंदर वो एम वन चिप लगाने के बजाय वो जो पहले जिनसे खरीद रहे थे इंटेल वगैरह से, उन्हीं का कंटिन्यू करे तो वो उनको सस्ता पड़ रहा था। इसके अंदर रिसर्च एंड डेवलपमेंट में उनको खर्चा ज़्यादा लगा, लेकिन उनको ये चीज़ पता है कि भाई हमारा जो प्रोडक्ट है वो हम इसी वजह से मार्केट में सेल कर पा रहे हैं क्योंकि हमारे प्रोडक्ट की एक स्पीड है, एक एक्यूरेसी है, एक स्मूथनेस है। अगर वो स्मूथनेस हम डिलीवर नहीं कर पाए तो उस केस के अंदर हमारा कस्टमर जो हमारे क्यों परचेज करेगा, वो दूसरे प्रोडक्ट को क्यों नहीं परचेज कर ले। तो कॉस्ट कंट्रोल एकमात्र हिस्सा नहीं है, कॉस्ट स्ट्रेटेजी होनी चाहिए प्रॉपर, और उसके हिसाब से आपको क्या करना होगा, कॉस्ट की स्टडी करनी होगी। In business today operate in environment with the stiff competition, increasing customer demand for the quality product and technology revolution. समझ आ रही बात भाई? आज के टाइम में कस्टमर जो क्या चाहता है कि नया आईफोन आया, फोर्टीन आया तो उसके बाद फिफ्टीन आया, तो हर, हर कोई चाहता है कि फिफ्टीन उसके पास पहले से सबसे पहले उसके पास अवेलेबल हो। तो फिफ्टीन के अंदर उनको जब एप्पल वालों के हिसाब से देखेंगे तो उनको पता है कि भाई फिफ्टीन के अंदर क्या करना होगा, जो फोर्टीन है उससे कुछ एक्स्ट्रा फीचर देना होगा, फोर्टीन तक जो क्वालिटी थी उस क्वालिटी में क्या करना होगा, इम्प्रूवमेंट करना होगा। अब उसके अंदर आप क्या करो, कॉस्ट के लिए जो वो एप्पल वाले रोना शुरू कर दें तो उस केस के अंदर वो फोर्टीन से बेकार प्रोडक्ट जो बना देंगे। समझ आ रही बात? तो जब आप नई चीज़ लेके आ रहे हो तो कस्टमर उसके लिए चाहता है कि भाई मेरे पास जो चीज़ है वो और ज़्यादा बेहतर तरीके की चीज़ है, मेरे पास और बेहतर जो क्वालिटी का प्रोडक्ट है, तो वहाँ पर आपको क्या करना होगा, कॉस्ट के लिए एक पर्टिकुलर स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, कितने में आपका प्रोडक्ट जो बने तब तक आपको चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। The ultimate objective of a business is to earn better profit and create value for share holder. Ultimately तो भाई देखो, क्या ऐसा है कि जो सस्ता बेच रहा है वो नहीं कमा रहा है? नहीं, वो भी कमा रहा है। क्या ऐसा है कि जो महंगा बेच रहा है वो नहीं कमा रहा है? नहीं, वो भी कमा रहा है, दोनों ही कमा रहे हैं। क्लियर है? और अल्टीमेटली दोनों का ही गोल जो है वो क्या है, पैसा कमाना ही है। ठीक है, लेकिन दोनों के तरीके अलग हैं। तो उस केस के अंदर फर्म को पता होना चाहिए, ऑर्गेनाइजेशन को पता होना चाहिए कि वो कौन से स्ट्रेटेजी के जरिए मार्केट के अंदर जाना चाहते हैं। जैसे अपन ने एक मार्केट के अंदर एंटर करने के लिए अपन ने दो स्ट्रेटेजी पढ़ी थी, एक पेनिट्रेशन प्राइसिंग पॉलिसी और एक स्किमिंग प्राइसिंग पॉलिसी की। शुरुआत के अंदर महंगा रख दो और अच्छा खासा पैसा जो कमा लो और फिर प्रोडक्ट जो वो उससे जितना बन सकता है उतना कमा लो और फिर निकल लो। और दूसरा जो क्या है, धीरे धीरे मार्केट के अंदर कम प्राइस के अंदर जाके पहले मार्केट शेयर बढ़ाओ, लोगों तक आपकी रीच पहुंचाओ और उसके बाद में क्या करो, उसको थोड़ी बहुत प्राइस जो वो बढ़ा दो।
जियो वालों ने जैसे पेनिट्रेशन प्राइसिंग पॉलिसी जो रखी है, तो क्या पहली वाली सही है क्या? कोई ज़रूरी नहीं है। क्या दूसरी वाली सही है क्या? कोई ज़रूरी नहीं है। हर केस के अंदर अलग अलग केस है, जिस केस में जिसको जो स्ट्रेटेजी सूटेबल है उसके हिसाब से क्या करना चाहिए, उसे अपनी स्ट्रेटेजी के हिसाब से काम करना चाहिए। तो कॉस्ट कंट्रोल क्या काम ही नहीं करता है क्या? काम करता है। कॉस्ट रिडक्शन क्या काम ही नहीं करता है क्या? काम करता है। बस ये है कि आपको पता होना चाहिए कि आपके लिए कौन सही काम कर रहा है। समझ आ रही बात? तो पर्टिकुलर आप जब ओवरऑल स्ट्रेटेजी डिसाइड कर रहे हो ना, उस वक्त उस कॉस्ट अकाउंटेंट बेचारे को गेट के बाहर जो पानी लेने के लिए या समोसे लेने के लिए मत भेजो, उसको भी पास में बिठाओ और उसको भी पूछो कि भाई अगर अपन इस क्वालिटी का प्रोडक्ट अगर बनाएंगे तो उस केस के अंदर कॉस्ट क्या लगेगी, इस क्वालिटी का प्रोडक्ट बनाएंगे तो उस केस के अंदर हमारी कॉस्ट जो वो क्या लगेगी। This can be achieved by the superior performance as compared to the competitor which result in the distinctive competitive advantage. वो कह रहा है कि इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक सुपीरियर परफॉर्मेंस आपके प्रोडक्ट की जो है वो देनी पड़ेगी, जो कि बाकी कस्टमर से जो है वो सुपीरियर हो। अब सुपीरियर अलग अलग तरीके से हो सकती है, समझ आ रही बात? दोनों तरीके से हो सकती है, ये नहीं है कि भाई सुपीरियर किस तरीके से हो सकती है, कॉस्ट लीडरशिप भी हो सकती है और प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन भी हो सकती है। हो सकता है कि आप क्या करो, बहुत सस्ते में बना के बेच रहे हो, ये भी एक तरीके की स्ट्रेटेजी है, इससे भी आप मार्केट के अंदर लीड कर सकते हो और प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन के जरिए भी आप जो है वो मार्केट के अंदर लीड कर सकते हो। भाई हमारा प्रोडक्ट जो वो बाकी के प्रोडक्ट जो भी दे रहे हैं उन सबसे क्या है, अलग है, इस तरीके से भी मार्केट में लीड कर सकते हो और हमारा प्रोडक्ट सबसे सस्ता इस तरीके से भी कर सकते हो। तो सुपीरियर परफॉर्मेंस का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि प्रोडक्ट जो वो बहुत ज़्यादा अच्छा हो, ये भी एक तरीके से कॉस्ट लीडरशिप भी एक तरीके की क्या है, सुपीरियर परफॉर्मेंस है। लोग जो है जिसको पाँच रुपये में बना रहे हैं, अगर आप उसको तीन रुपये में बना पा रहे हो तो उस केस के अंदर भी आप एक तरीके से कंपटीटर से सुपीरियर है। समझ आ रही बात? भाई जो क्वालिटी में, जिस क्वालिटी में बाकी वाले कंपटीटर पाँच रुपये में बना रहे हैं, उसी क्वालिटी का प्रोडक्ट अगर आप तीन रुपये में बना पा रहे हो ना, तो ये भी एक तरीके से सुपीरियरिटी है, आप यहाँ पर क्या है उनसे बेस्ट है। ये भी हो सकता है। या फिर जो क्वालिटी आपके कंपटीटर दे रहे हैं उससे आपके प्रोडक्ट की क्वालिटी अच्छी है, क्वालिटी अच्छी है तो भी आप सुपीरियर परफॉर्मेंस दे रहे हैं। समझ आ रही बात? हाँ, तो यहाँ सुपीरियर जो है वो दोनों में से किसी भी तरीके से हो सकता है। यहाँ ये भी एक तरीके से सुपीरियर परफॉर्मेंस, समझ आ रही बात? बाकी वाले पाँच में बना रहे हैं, आप तीन में बना रहे हैं, ये भी सुपीरियर परफॉर्मेंस है।
Strategic cost management is the application of cost management technique so that they improve the strategic position position of the business as well as control the cost. वो कह रहा है कि यहाँ हम क्या करेंगे, ओवरऑल जो हमारी पोजीशनिंग है वो क्या करेंगे, मार्केट के अंदर सुधारने की कोशिश करेंगे। ये जैसे घड़ी के वगैरह के आपने ऐड जो दे, देख रख, देख रहे होंगे, या फिर डेयरी मिल्क वगैरह के जो आप देखते हो जिसके अंदर वो एक सास और बहू जो दोनों डांस करते हैं, तो वो सारे के सारे ऐड वगैरह ये क्यों कर रहे हैं, ताकि वो उनकी एक पर्टिकुलर पोजीशन जो है वो एक लोगों के उनके पास क्या हो, सिंपैथी जो वो बढ़े। तो आपको अल्टीमेटली यहाँ पर कॉस्ट में, अब मार्केटिंग के अंदर आप पैसा खर्च करोगे तो वो पॉकेट के अंदर तो करेगा नहीं, ऐड जो वो आपका भाई ऐड अगर करोगे तो उसके इसके अंदर आपको पैसा तो खर्च करना पड़ेगा, लेकिन कितना पैसा लग रहा है और उस केस के अंदर आपकी पोजीशन के अंदर कितना चेंज आ रहा है, वो दोनों चीज़ें जो आपको क्या करती है, मैटर करती है। जैसे अब इसके अंदर आप जो ऑप्शन अल्टरनेटिव अवेलेबल हो उस अल्टरनेटिव में से आप जो बेस्ट आपको लगे वो आपको सेलेक्ट करना है। जैसे कि आपने ये विक्रम मूवी देख रखी होगी, उसके अंदर जो लास्ट में रोलेक्स आता है, रोलेक्स आता है तो उसके पास जो वो स्पीकर होता है, कौन सा, मार्शल का स्पीकर होता है। अब उन्होंने मार्केटिंग के लिए वो स्ट्रेटेजी जो उन्होंने डिसाइड की और उसके हिसाब से उन्होंने उनको क्या हुआ, फ़ायदा मिला और उनके हिसाब से उनको सेल जो वो इंक्रीज हुई। जबकि उसकी बजाय वो एडवर्टाइजमेंट भी कर सकते थे और हो सकता है एडवर्टाइजमेंट में उनको ज़्यादा भी फ़ायदा मिलता है या हो सकता है कि उनको कम भी मिलता है। नॉर्मली इस एग्जाम्पल के अंदर कम मिलता जो जितना उनको वहाँ पर मिला है। समझ आ रही बात? तो अल्टीमेटली हमारी पोजीशन जो सुधारनी है मार्केट के अंदर, जो हमारी पोजीशन जो और बेहतर रखनी है, और उसके लिए अपन सारे काम करेंगे और कॉस्ट को जो कंट्रोल में रखते हुए, बहुत ज़्यादा अननेसेसरी कॉस्ट, भाई कॉस्ट कंट्रोल का मतलब क्या है, अननेसेसरी नहीं होना चाहिए। भाई अपन तीन वर्ड पढ़े थे, कंजूस, मितव्ययी और अपव्ययी। आपको अपव्ययी भी नहीं होना है, ऐसा नहीं कि पोजीशन सुधारने के चक्कर में जो आप क्या करते फिर रहे हो, दान करते फिर रहे हो, वैसे भी जरूरत नहीं है। It also involve integrating cost information with the decision making framework to support the overall organization strategy. कि भाई जब आप ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन की स्ट्रेटेजी बना रहे हो तो उस केस के अंदर जो कॉस्ट अकाउंटेंट है उसको पास बैठो और उसको भी पूछो कि भाई क्या लगता है तुम्हें, कितने में तुम बना सकते हो, इसको और सस्ता किस तरीके से किया जाए या फिर इसकी क्वालिटी और बेहतर किस तरीके से की जाए। तो ओवरऑल फर्म जब स्ट्रेटेजी डिसाइड कर रही है मार्केट के अंदर किस तरीके से एंटर करना वो डिसाइड कर रही है, तो वहाँ पर कॉस्ट इन्फॉर्मेशन को भी लेके चलो कि हमारे पास टेक्नोलॉजी क्या है, हमारे पास मशीन क्या है, हम इस प्रोडक्ट को किस तरीके से बना सकते हैं। जैसे कुछ ऐसी इंडस्ट्रीज है जिन जिनका पर्टिकुलर इंडिया से बाहर बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट होता है, क्योंकि हैंडीक्राफ्ट जैसे यहाँ पर जो है यहाँ के हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट जो वो बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट होते हैं, लेकिन बहुत सारी चीज़ें जो है जैसे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी की चीज़ें जो क्या होती है बहुत ज़्यादा इम्पोर्ट होती है। तो ये डिपेंड करता है कि आप किस तरीके की चीज़ें बनाने में आप एक्सपर्ट हैं, जो चीज़ें जिस तरीके से बनाने में एक्सपर्ट है, कितनी वैल्यू आप डिलीवर कर सकते हैं, उसको कितनी कॉस्ट के अंदर कर सकते हैं, वो सारी की सारी चीज़ें जो डिसाइड करो। उस वक्त वो कह रहा है कॉस्ट इन्फॉर्मेशन देने वाले जो है उसको भी साथ लेके चलो। It is not limited to controlling cost but using cost information for the management decision making. अब आपको समझ आ रहा है कि है प्योर प्योर थ्योरेटिकल। वो कह रहा है कि भाई सिर्फ कंट्रोलिंग कॉस्ट के लिए जरूरी नहीं है, मैनेजमेंट डिसीजन मेकिंग जब ले तब भी कॉस्ट इन्फॉर्मेशन का यूज करें। The cost management technique should be such that they improve the strategic positioning of business apart from the focusing on the controlling cost. ये सारी लगभग सेम लाइन ही लिख रखी है ना। Strategic cost management lays a greater focus on the continuous improvement to एक कीजन पॉलिसी वगैरह जो है ना जापानीज वगैरह, वो सारा का सारा जो है वो इसी में स्ट्रेटेजिक कॉस्ट मैनेजमेंट के अंदर ही आता है कि भाई हमें कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट करते रहना होगा to deliver superior quality product to the customer. आज अपना प्रोडक्ट सबसे बेस्ट है, इसका मतलब ये नहीं है कि हमेशा अपना प्रोडक्ट ही बेस्ट रहेगा, क्योंकि हमारा कंपटीटर भी अपने प्रोडक्ट के अंदर क्या करेगा, इंप्रूवमेंट करेगा। तो हम जैसे ही फर्स्ट पोजीशन पे आए, हमने क्या किया, रिसर्च एंड डेवलपमेंट के खर्चे बंद कर दिए। अपन ने कहा कि अपना प्रोडक्ट सबसे बेस्ट है, अब करने की क्या ज़रूरत है। अभी ये बेस्ट है लेकिन हमेशा बेस्ट रहेंगे क्या, ये डिपेंड करेगा कि आप कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, क्योंकि जो चीज़ एक बार मार्केट के अंदर आ चुकी है वो चीज़ें बाकी वाले भी जो क्या करेंगे, बना देंगे। Strategic cost management must be an inter, internal part of the integral part of the value chain. वो कह रहा है कि स्ट्रेटेजिक कॉस्ट मैनेजमेंट जब वैल्यू चेन एनालिसिस कर रहे हो, आगे इसके बारे में और पढ़ेंगे वैल्यू चेन के बारे में, तो वहाँ पर स्ट्रेटेजिक कॉस्ट मैनेजमेंट जो उसका क्या होना चाहिए, इंटीग्रल पार्ट होना चाहिए। It's need to include all aspects of the production, purchase, design, manufacturing, delivery and services. वो कह रहा है कि शुरू से लेके जब प्रोडक्ट आपका प्रोडक्शन शुरू होता है वहाँ से लेके जब तक आप बेच देते हो और बेचने के बाद आफ्टर सेल सर्विस है, वहाँ सारों तक आपको क्या करना होगा, ये स्ट्रेटेजिक कॉस्ट मैनेजमेंट जो वो लेके चलना होगा। जैसे कई ऐसे प्रोडक्ट थे जिन्होंने जिनका मार्केट से आउट होने का मेन कारण ये था कि उनके आफ्टर सेल सर्विस जो थी वो अच्छी नहीं थी। कि आपने एक बार प्रोडक्ट ले लिया, जैसे चाइना के जो पर्टिकुलर मोबाइल है वो एक बार ले लो आप, उस वक्त उनको अच्छा लगेगा और आपको दे देंगे, लेकिन फिर आपकी प्रोडक्ट ख़राब हो गया, फिर जो है आपको कोई भी तरीके का आफ्टर सेल सर्विस नहीं मिलेगी। तो आपको ये कह रहा है कि भाई आप यहाँ पर आप सारी चीज़ें कवर करोगे, प्रोडक्शन किस तरीके से करोगे, परचेज किस तरीके से करोगे, डिज़ाइन, मैन्युफैक्चरिंग, डिलीवरी और उसके बाद में आफ्टर सेल सर्विस, सारा कुछ जो वो लेके चलोगे।
It is important that strategic cost management is involved at early stage of the product development cycle to avoid heavy cost to failure. वो कह रहा है कि स्ट्रेटेजिक कॉस्ट मैनेजमेंट जो है या कॉस्ट मैनेजमेंट अकाउंटेंट है जिसके पास कॉस्ट की इन्फॉर्मेशन उसको शुरू से अपने साथ लेके चलिएगा, ताकि वो शुरू से ही उसके अंदर जो उसका इनपुट दे सकता है कि भाई इसको किस तरीके से किया जा सकता है, किस कॉस्ट के अंदर किया जा सकता है। वो शुरू से अगर आपको इनपुट देगा तो आप उसको जो है पूरे प्रोडक्शन प्रोसेस के अंदर और आफ्टर सेल सर्विस के अंदर जो आप उसका क्या कर पाओगे, फ़ायदा ले पाओगे। The basic aim of the strategic cost management is to help the organization to achieve the sustainable competitive advantage. Sustainable मतलब कंटिन्यूस चलने वाला, कम्पिटिटिव एडवांटेज मतलब कि ओवरऑल जो आपके कम्पिटिटर है उससे आपको ज़्यादा फायदा मिले through product differentiation and cost leadership. Product differentiation के जरिए और कॉस्ट लीडरशिप के जरिए आपको क्या करवाना है, मार्केट के अंदर बाकी वालों से ज़्यादा जो है एडवांटेज दिलवाना और वो भी कंटिन्यूस दिलवाना। प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन और कॉस्ट लीडरशिप जो आप समझ चुके हैं। The manage managerial use of cost information explicitly directed to one or more of the four stage uh, stages of the strategic management. ये कह रहा है कि ये जो कॉस्ट इन्फॉर्मेशन का यूज है ना, वो इन चार स्टेजेस में से एक, कोई एक पे या दो पे या तीन पे या चार पे जो उसका यूज किया जा सकता है। वैसे नॉर्मली किया चारों जगह जाता है। जैसे फॉर्मुलेटिंग स्ट्रेटेजी, जब आप स्ट्रेटेजी डिसाइड कर रहे हो उस वक्त कॉस्ट इन्फॉर्मेशन जो है उसको यूज कीजिएगा। Communicating these strategy throughout the organization, simple सा एक भाई पहले स्ट्रेटेजी बनाओगे, फिर ऑर्गेनाइजेशन दोगे, फिर जो आप क्या करोगे, developing and carrying a tactic to implement the strategy और developing and implementing control to monitor the success of the objective. जैसे सबसे पहले मैं एक स्ट्रेटेजी बनाऊंगा कि भाई ये जो है अपने को करना है, फिर उस स्ट्रेटेजी को कम्युनिकेट करूंगा मेरे जो भी सबऑर्डिनेट है उनको कहूँगा भाई अपन ने जो ये सोचा है और ये अपने को करना है, और फिर उसको करने के लिए कुछ टेक्टिक, कुछ तरीके जो क्या करेंगे निकालेंगे, कुछ जो तरीके निकालेंगे भाई इस तरीके से अपने को ये काम जो वो करना है, और फिर जो उसको क्या करेंगे कंट्रोल करेंगे कि भाई मॉनिटर करते रहेंगे कि जो हमने सोचा है वो सही तरीके से हो रहा है या नहीं हो रहा है। ये यहाँ पर क्या कर रहा है, वहाँ पर मैनेजरियल यूज करना है किसका, कॉस्ट इन्फॉर्मेशन का यूज करना है। सिंपल सा पॉइंट है। ये क्वेश्चन बनने के ज़्यादा चांस है जो वो इसमें से, क्योंकि ये छोटा पॉइंट है बन पाते हैं यहाँ पर, और यहाँ से क्वेश्चन जो आसानी से बन सकते हैं। ट्रेडिशनल शॉर्ट टर्म कॉन्सेप्ट है, छोटे टाइम के लिए है, और ये स्ट्रेटेजिक जो लॉन्ग टर्म कॉन्सेप्ट है। फोकस जो इसका क्या था, इंटरनल पे था, और इसका किस पे था, बहुत इंटरनल एंड एक्सटर्नल पर था। कॉस्ट ड्राइवर जो है वो based on the volume of the product, और यहाँ पर क्या है कॉस्ट ड्राइवर जो किस तरीके से होता था कि भाई जितने प्रोडक्ट ज़्यादा बनाएंगे उतना जो कॉस्ट क्या होगी कम लगेगी, इस तरीके से। यहाँ पर क्या होगा, each value activity has a separate cost driver. यहाँ पर अपन कौन सा तरीका लगाएंगे, जो अपन ने एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग में पढ़ा था ना उस तरीके से कि हर एक जो एक्टिविटी है उसका क्या होगा, सेपरेट कॉस्ट ड्राइवर होगा। जैसे कि अपन ने कहा था कि इंस्पेक्शन के लिए नंबर ऑफ इंस्पेक्शन जो वो एक तरीके से कॉस्ट ड्राइवर का काम करेगा।
तो not based on the volume but on activity. वो कह रहे हैं कि इस वजह से वॉल्यूम कितनी यूनिट बना रहे हैं उस हिसाब से नहीं होगा, यहाँ पर कॉस्ट जो लगती है वो एक्टिविटी के हिसाब से लगती है, एक्टिविटी कितनी जो ज़्यादा लग रही है, activity associated with the manufacturing of the product. एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट बनाने के अंदर कितनी जो एक्टिविटी लग रही है। जैसे जो प्रीमियम प्रोडक्ट होते हैं उनके अंदर इंस्पेक्शन की कॉस्ट ज़्यादा लगती है, वो चाहते हैं कि मार्केट के अंदर जब प्रोडक्ट जाए तो उसमें डिफेक्ट नहीं हो, इस वजह से वो दो लेयर या तीन लेयर का इंस्पेक्शन करवाते हैं। एक जो है वो सस्ता चलाने के चक्कर में वो कहते हैं कि एक ऐसा कोई बड़ा पहाड़ नहीं टूट जाएगा अगर एक दो प्रोडक्ट ख़राब चले गए, एक दो कस्टमर जो वो रो भी दिए तो कोई खास पहाड़ नहीं टूट जाएगा, तो वो वहाँ पर इंस्पेक्शन की कॉस्ट जो क्या कर देंगे, कम कर देंगे। तो वो कह रहा है कि वॉल्यूम पे डिपेंड नहीं करता है, डिपेंड करता है कॉस्ट कितनी लगेगी ये आपके एक्टिविटी पे और उस एक्टिविटी के कॉस्ट ड्राइवर पे। तो जितनी आप एक्टिविटी ज़्यादा कंज्यूम करेगा प्रोडक्ट उतनी उसकी क्या लगेगी, कॉस्ट ज़्यादा लगेगी। इसके अंदर ऑब्जेक्टिव क्या होता है, स्कोर कीपिंग। स्कोर कीपिंग मतलब कि स्कोर क्या होता है भाई, क्रिकेट के अंदर देखते हो ना कि स्कोर क्या हुआ है, वो सेम ही वर्ड जो है यहाँ पर दे रखा है कि भाई हर चीज़ के मामले में कितनी कॉस्ट लगी उसके बारे में सारा सारा रिकॉर्ड रखना, attention direction, attention directing and problem solving, जो भी चीज़ें आ रही है उनको प्रॉब्लम को सॉल्व करना, जो आपकी कॉस्ट लग रही है उनको रिकॉर्ड करना, और उसके हिसाब से कौन सी चीज़ों में जैसे अगर कहीं पे वेस्टेज ज़्यादा है तो उसके ऊपर क्या करेगा, ध्यान दिलवाएगा, ये इतना ही काम करवाएगा। समझ आ रही बात? ये सारे सारे काम कौन से इंटरनल काम है। कॉस्ट क्या लग रही है उसका रिकॉर्ड करना, अटेंशन डायरेक्शन करना या प्रॉब्लम सॉल्विंग, ये सारी सारी क्या है जो समस्याएं उसके सामने आ रही है इंटरनल प्रोसेस के अंदर, वो सिर्फ और सिर्फ ध्यान उसका क्या कहाँ पर है, यहाँ पर है। यहाँ पर ये पूरा का पूरा क्या करेगा, मार्केट के अंदर बाहर की साइड से देखेगा। अपने को क्या करना है, कॉस्ट जो कॉस्ट के मामले में लीडरशिप करना है या फिर प्रोडक्ट के मामले में डिफरेंशिएशन करना है या दोनों करना है, तो अल्टीमेटली यहाँ पर क्या करेगा वो एक्सटर्नल के हिसाब से चलेगा। यहाँ कॉस्ट रिडक्शन जो प्राइमरी है, यहाँ प्राइमरी जो है वो क्या है, primary objective is cost containment, cost reduction and value improvement at the same time. वो कह रहा है कि हमारे यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ कॉस्ट रिडक्शन नहीं है, सही कॉस्ट, कम कॉस्ट और वैल्यू इम्प्रूवमेंट, ये सारे के सारे जो वो एक साथ कंटिन्यूस जो वो होने चाहिए। यहाँ तक में कोई डाउट हो तो बता दीजिए। एक अप्रोच और है वो देख लेते हैं, फिर उसके बाद में यहाँ तक में डाउट बता दीजिए। अप्रोच रिस्क एडवर्स, ये रिस्क जो लेने से कतराएंगे वो risk taking ability to adopt the itself with the changing environment. तो यहाँ तक में कोई डाउट हो तो बताइए।
क्लियर है भाई? देखो अल्टीमेटली ये इतना सारा कुछ समझने के बाद में कॉस्टिंग के अंदर जो क्वेश्चन होंगे उनमें से अगर पचास क्वेश्चन है उसमें से पाँच क्वेश्चन वैसे होने ये चाहिए, बाकी आरपीएससी सीधे सीधे क्वेश्चन पहली बार पूछे वैसे वैसे पूछ ले तो बात अलग है। बाकी पाँच क्वेश्चन कम से कम कॉस्टिंग के अंदर पचास का पेपर है तो उसमें पाँच क्वेश्चन ऐसे होने चाहिए जो आपको वाकई अपने खुद के दिमाग का यूज करके जो आप आंसर करो, इस तरीके के क्वेश्चन होने चाहिए। अब होंगे या नहीं होंगे ये पता नहीं, लेकिन होना चाहिए ऐसा जिसके अंदर जैसे कुछ के, केस बेस्ड स्टडी जो वो होनी चाहिए। जैसे पहले के टाइम के अंदर सीए फाइनल के अंदर जब हमने दिया था उस वक्त जो पर्टिकुलर क्वेश्चन आते थे जैसे ट्रांसफर प्राइसिंग और ये सारे सारे चैप्टर, आज के टाइम में देखोगे तो पूरा कॉस्ट अकाउंटिंग जो वो थ्योरेटिकल आने लग गया, पेपर जो है वो उसमें प्रैक्टिकल बहुत कम चीज़ें देखने को मिलेगी। और वाकई सही अप्रोच जो है वो यही है कि भाई आपको अल्टीमेटली केस बेस्ड स्टडी आनी चाहिए कि भाई इस सिचुएशन के अंदर आपको क्या करना चाहिए और पर्टिकुलर किस सिचुएशन में क्या करना चाहिए ये सिखाया नहीं जा सकता, ये उस पर्टिकुलर सिचुएशन को सही तरीके से स्टडी करने में जो आपको उसका पता चलेगा। जो सीए फाइनल के अंदर हम जिनसे पढ़ते थे वो सर एक बात हमेशा कहते थे, कॉस्टिंग के अंदर आपका क्वेश्चन सेवेंटी परसेंट करेक्ट हो जाएगा अगर आपने कॉस्टिंग का क्वेश्चन सही से पढ़ा। अगर कॉस्टिंग का क्वेश्चन सही से नहीं पढ़ा है तो उस केस के अंदर आपको चाहे आपके कितने ही कॉन्सेप्ट क्लियर हो आपका क्वेश्चन जो हो गलत होगा। तो ऐसे कुछ क्वेश्चन होने चाहिए। लेकिन 2015 दिसंबर 2015 17 जनवरी 2016 को जो वो रिजल्ट आया था, बस सत्रह को आ रहा था इस वजह से डर था क्योंकि सत्रह जो है वो मेरे लिए मेरे को अच्छा नहीं लगता था, सेवनटीन जो है वो डेट बेकार ही लगती थी हमेशा शुरू से, पर ठीक है हो गया तो बात खत्म हो गई। Component of strategic cost management जब कंप्लीट हुआ तो उसके बाद में पट कितने सात आठ महीने तो जो है वो कंटिन्यू बैठ के जो है वो क्राइम पेट्रोल देखा, पता नहीं क्या हो गया था उस वक्त। क्राइम पेट्रोल देखे मैं, भरत सर, संदीप सर और क्रिकेट खेले, सिर्फ मजे किए आठ नौ महीने, कुछ भी नहीं किया। हाँ भाई वो तो मैंने बताया था ना एक बार क्लास के अंदर Commerce जो वो लेने का कारण और ये सारी सारी बातें बताई थी एक बार। साइंस मैथ्स जो थी वो पापा के ने ले रखी थी, पापा इंजीनियर है I N electric board में, जे J D V N L में, तो वो मैथ्स पढ़ाते थे और पढ़ाते क्या थे, कूटते थे। तो मैंने कहा अपने को ये मैथ्स और साइंस से तो दूर ही रहना। वैसे मैथ्स मेरे को अच्छी लगती थी पर मैंने कहा नहीं, कौन डेली डेली मार खाएगा, इसलिए अपने को ये नहीं लेनी।
आर्ट्स जो है वो खास पसंद थी नहीं, क्योंकि थ्योरी हमेशा से बेकार लगती थी। तो फिर बीच का ऑप्शन जो है वो ये Commerce ही बचा था। ट्वेल्थ तक तो पता ही नहीं था कि इसके बाद में होता क्या है। ट्वेल्थ तक तो मैं और संदीप सर दोनों जो बात करते थे आपस में कि इसमें होटल मैनेजमेंट करके कुछ होता है, उसमें जो बहुत मज़ा आता है, फिर होटलों में रहेंगे ना वही मज़े करेंगे। क्यों संदीप सर जो उन्होंने मेरे पीछे पीछे ही लिए थे, उनकी टेन, हाँ भाई ये शुरू से ही था। मुझे लगता है मेरे को सीए फाइनल जो क्लियर करने में बहुत ज़्यादा जो आ, मदद मिली ग्रुप स्टडी से। फ्रेंड के अंदर संदीप सर तो जो क्या कहते हैं बुआ के लड़के हैं, मामा के लड़के हैं, मतलब संदीप सर की मम्मी और मेरे पापा जो है वो दोनों आपस में रियल भाई बहन हैं, और संदीप सर के पापा और मेरे मम्मी जो है वो दोनों आपस में रियल भाई बहन। तो संदीप सर तो शुरू से साथ में थे। और फिर यहाँ पर जो सीपीटी के, के टाइम से जो भरत सर और नीरज शर्मा और ये सारे सारे मिल गए थे, विष्णु बाबर, मतलब जो सर्कल जो था वो सारा सारा। अभी एक जो वो उसने अडानी ज्वाइन कर लिया और उसका वहाँ ठीक चल रहा है। एक आईएएस की तैयारी में चल चला गया, वो वहाँ पर है, बाकी हम तीन यहाँ पे हैं। Component of strategic cost management, strategic positioning analysis, cost driver analysis और वैल्यू चेन एनालिसिस। पढ़े भाई इससे आगे। हाँ ये बात तो है भाई। नहीं हम अपने साथ तो हमेशा से भगवान की जो दया रही है, हमेशा से खुले दिल के ही रहे हैं, ऐसा हुआ ही नहीं कि भाई, क्योंकि हम साथ ही पड़े रहते थे। यहाँ से जो वो इंदौर चले गए थे ये इंटर के बाद में सीए फाइनल के टाइम में, तो वहाँ साथ ही थे, एक ही रूम ले रखा था, उसमें जो चार लोग रहते थे। एक जो था वो इंटर का था आईपीसीसी का, और बाकी तीन हम थे। उस वक्त भरत सर यहाँ जोधपुर थे, उस वक्त हमारे साथ नीरज शर्मा थे जो अभी अडानी में लगे हुए हैं। उनको शुरू से ही कॉर्पोरेट का शौक था, तो उन्होंने वहाँ से बाद में जो कॉर्पोरेट ज्वाइन कर लिया। अरे मोस्ट वेलकम है भाई, कोई दिक्कत नहीं है। जब चाहो तब भाई गांव आ सकते हो, जब चाहो तब जोधपुर आ सकते हो मिलने के लिए, कोई ऐसा दिक्कत वाली बात नहीं है ना। Component of strategic cost management.
धीरे धीरे मिलते जाते हैं। अब उसमें क्या है कि बहुत सारी चीज़ें हैं जो वो फ्रेंड सर्कल आपका किस तरीके से होगा उसमें बहुत सारी चीज़ें जो डिपेंड करती है। जैसे शुरुआत से ही जो पापा की जो ट्रांसफ़र बहुत ज़्यादा जल्दी होती हो जाती थी, साल दो साल दो साल से ज़्यादा किसी स्कूल में पढ़े नहीं थे, तो जल्दी से फ्रेंड बनाना और फिर उसके बाद में जो सारे फ्रेंड है वो छूट जाना, ये नॉर्मल हो गया था। फिर उसके बाद में यहाँ जब आए तो तब हमने सोचा कि यार अब ये नहीं हो उसके हिसाब से, अब फिर वो किस्मत अच्छे थे कि बाकी कंटिन्यू आगे जो साथ चले। चलो अभी अपन पढ़ते हैं ना, component of strategic cost management, strategic positioning analysis, cost driver analysis और value chain analysis. Strategic positioning analysis अपन ने बात की थी कि भाई अपने को क्या करना है, मार्केट में अपनी पोजीशन क्या रखनी है वो पहले से अपने को पता होना चाहिए। Factor affecting the strategic position of the company, organisational value, culture and system. जैसे कुछ ऑर्गेनाइजेशन होते ही ऐसे हैं जो क्या है, जिनको कुछ भी नहीं है, कैसे भी करके मुनाफा कमाना है, जिनको क्या करना है कैसे भी करके मुनाफा कमाना है, तो उनका वैल्यू उस तरीके से, उनका कल्चर इस तरीके से। जैसे जॉब सेटिस्फेक्शन की बात करते हैं ना, जो जॉब सेटिस्फेक्शन में पैसा एक फैक्टर है, लेकिन पैसा एकमात्र फैक्टर नहीं है। समझ आ रही बात? जैसे कई जो वो जॉब से डिससेटिस्फाई हो जाते हैं क्योंकि वहाँ पर कल्चर इस तरीके का नहीं होता, आपस में गॉसिप वगैरह चलती है, तो वो वहाँ से जो दुखी हो जाते हैं। कई जगह ऐसी होती है जहाँ पर क्या हो, ये चीज़ें नहीं होती, काम करने का जो एनवायरनमेंट अच्छा होता है, तो वहाँ पर सैलरी कम भी मिलेगी तो वहाँ कस्टमर सॉरी जो एम्प्लॉय है वो रहना पसंद करेगा। तो आपका प्रोडक्ट जो है वो मार्केट के अंदर किस तरीके से जाना, उसमें आपकी वैल्यू, कल्चर और एथिक्स वगैरह सारी की सारी चीज़ जो वो मैटर करती है, आप किस तरीके से काम करते हैं। जैसे अपने यहाँ पर टाटा के केस में कहा जाता है कि वो एक बहुत ही एथिकल कंपनी है, एल एंड टी के बारे में कहा जाता है वो एक बहुत ही एथिकल कंपनी है। तो आपका वैल्यू, कल्चर, सिस्टम किस तरीके से, वो उसके हिसाब से आपकी पोजीशनिंग होगी। एक्सटर्नल एनवायरनमेंट क्या है और इंटरनल एनवायरनमेंट क्या है, कि भाई बाहर के केस के अंदर बाहर जो मार्केट किस तरीके से चल रहा है। मार्केट जो मान लीजिए बहुत ज़्यादा गरीबी आ रखी है लोगों के पास, वहाँ पर आप प्रीमियम प्रोडक्ट देने की कोशिश करोगे तो वहाँ नहीं दे पाओगे, ठीक है। लोगों के पास पैसा ठीक ठाक है, सफिशिएंट पैसा है, तो वहाँ पर आप महंगा प्रोडक्ट भी दोगे तो चल जाएगा। इंटरनल एनवायरनमेंट क्या आप देना चाहते हैं बहुत है, लेकिन रिसोर्सेज और कॉम्पिटेंसीज भी तो होनी चाहिए, तो वो भी आपको देखना होगा और उसके हिसाब से आप क्या करेंगे, स्ट्रेटेजिक पोजिशनिंग जो करेंगे। External environment can be analyse using model like PESTEL, और ये जो है आपने पढ़े थे उसके अंदर नेट के अंदर पढ़े होंगे पेस्टल जो है political, economic, social, technological environment and legal factor जो है उनके हिसाब से आप एक्सटर्नल एनवायरनमेंट को स्टडी कर सकते हैं, या पोर्टर के फाइव फोर्सेज जो है उनके हिसाब से कर सकते हो। Bargaining power of buyer, buyer के बार्गेनिंग पावर जो कब होगी, जब सप्लायर जो वो ज़्यादा हो और बायर कम हो तो उस केस के अंदर उसकी बार्गेनिंग पावर बढ़ जाती है। अगर सप्लायर कम है और बायर बहुत सारे हैं तो उस केस के अंदर बार्गेनिंग पावर जो सप्लायर की बढ़ जाती है। रेट ऑफ द सब्सटीट्यूट, जो हमारा प्रोडक्ट है उसके सब्सटीट्यूट कितने तर, कितने अवेलेबल हैं। आगे वाला जो वो आगे वाला जो है वो जैसे थम्स अप ने प्राइस बढ़ा दी तो वो जो है वो क्या कह देगा, वो कहेगा भाई जैसे कोका कोला ने प्राइस बढ़ा दी तो उसके इसके अंदर कोका कोला जो है उसके बजाय कस्टमर जो कहाँ चला जाएगा, पेप्सी में चला जाएगा। पेप्सी की एक संदीप सर और उस दिन जा रहे थे, संदीप सर बता रहे थे उसकी एक वो बता रहे थे जेट टू पेप्सी करके उन्होंने एक ऐड निकाला था। तो उसमें क्या था, उन्होंने कहा था कि भाई जैसे अगर आप एक पेप्सी खरीदते हो तो उसके अंदर आपको इतने जो है वो पॉइंट मिलेंगे, और उसमें सात लाख पॉइंट जब मिलेंगे तो उसके उस केस के अंदर एक जो है वो आपको जेट मिलेगा, पर्टिकुलर ब्रांड का जेट बताया था उन्होंने। और उसने कोई एक स्टूडेंट था कॉलेज का, उसने जो स्टडी किया उसने कहा कि भाई सात लाख के हिसाब से ये चीज़ होती है, तो सात लाख जो है वो पॉइंट इकट्ठा करने के लिए कितने पेप्सी खरीदने पड़ेंगे, तो उसने टोटल अमाउंट कैलकुलेट किया तो वो मान लीजिए उसका एक करोड़ रुपए और जेट की वैल्यू थी तीन करोड़ रुपए, तो उसने क्या किया वो एक करोड़ के पेप्सी खरीद के पॉइंट जो वो इकट्ठा कर लिए, और फिर जो उसने मतलब ख़रीदने के लिए उसने ऑर्डर दिया था पेप्सी वालों को कि भाई इतना भेजिए, तो पेप्सी वालों ने वापस लेटर लिखा कि भाई बहुत ही अच्छी चीज़ है, तुमने इतना अच्छा जो जोक दिया है उस वजह से हम आपसे खुश हैं और इसके लिए हम आपको ये दो सौ डॉलर जो दे रहे हैं। आगे वाले ने कहा दो सौ डॉलर नहीं भाई, मेरे को तो ये चाहिए ही चाहिए, मैं आगे इसको मेरे यूज करना है। फिर केस भी हुआ था और फिर अल्टीमेटली कोर्ट जो है उसने थोड़ा उस पेप्सी के फेवर में दे दिया था। बाकी इस तरीके से जो सारी चीज़ें जो मैटर करती है कि आप ऐसा नहीं है कि आप मार्केट के अंदर कुछ ऐड कर रहे हो, किस तरीके से कर रहे हो, वो सारी चीज़ें जो आपको देख के करना पड़ेगा। वो उनके बीच में बहुत ज़्यादा कंपटीशन चला था दो हज़ार एक से लेकर दो हज़ार छः सात तक उनके बीच में बहुत गला काट प्रतियोगिता थी, मतलब कि ये जो है वो हाँ हो सकता है, तो उनके बीच बहुत ही गला काट प्रतियोगिता थी, ये एक रुपया कम करता तो वो भी एक रुपया कम करता। फिर उन्होंने आपस में बात की और एक तरीके से थोड़ी स्ट्रेटेजी दोनों ने कहा कि भाई अपन दोनों लड़के एक दूसरे का नुकसान कर रहे हैं, ये नहीं करे तो ज़्यादा ठीक है। तो थ्रेट ऑफ सब्सटीट्यूट कैसा है, अब पेप्सी और कोका कोला में ज़्यादा फ़र्क ही नहीं है, टेस्ट के अंदर जो बहुत कम लोगों को जो फ़र्क पता चलता है, तो वहाँ पर सब्सटीट्यूट जो है वो क्या है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग सब्सटीट्यूट है। या फिर थ्रेट ऑफ न्यू एंट्रेंस, मतलब कि नया और कौन आ सकता है उसके अंदर। इंटेंसिटी ऑफ कंपटीशन, कंपटीशन जो किस तरीके का, अगर इंटेंशन ऑफ कंपटीशन हाई है तो उस केस के अंदर आपको उस तरीके से चलना पड़ेगा। जैसे कोका कोला और पेप्सी के अंदर उस टाइम के लिए बहुत ही हाई इंटेंशन जो उनके बीच में क्या था, कंपटीशन था। फिर उन्होंने आपस में जो बातें डिसाइड कर ली भाई कुछ चीज़ों के मामले में कि भाई ये, ये इस तरीके से करेंगे, इस चीज़ में इससे कम में नहीं देंगे या इस तरीके से नहीं करेंगे, एक दूसरे को जो डिफेम नहीं करेंगे, ये उन्होंने आपस में डिसाइड कर लिया। तो वो क्या हो गया, उनका कंपटीशन की इंटेंसिटी क्या हो गई, थोड़ी लो हो गई।
अब है कॉस्ट ड्राइवर एनालिसिस। देखो वहाँ पर कॉस्ट ड्राइवर के अंदर दो अलग चीज, एक्टिविटी बेस्ड के अंदर जो है जब हम पढ़ रहे थे तो वहाँ भी पढ़ा था अपन ने इसको कॉस्ट ड्राइवर को। यहाँ पर जो है इसको थोड़ा सा स्ट्रेटेजी कॉस्ट मैनेजमेंट में इनका जो बाइफर्केशन जो वो अलग अलग होता है। वहाँ जो था एक तो रिसोर्स कॉस्ट ड्राइवर था और दूसरा क्या था भाई, एक तो रिसोर्स कॉस्ट ड्राइवर था और एक क्या नाम था उसका, एक्टिविटी कॉस्ट ड्राइवर है ना, दो थे। वो एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग में था, यहाँ पर स्ट्रेटेजी कॉस्ट मैनेजमेंट में उसको दो अलग अलग तरीके से बांटा जाता है। Cost driver concept is explain in the two broad way in strategy cost management. अगर आपको नॉर्मली पूछा जाए कॉस्ट ड्राइवर कितने तरीके के होते हैं, समझिएगा भाई, ये ध्यान रखिएगा। देखो अगर आपको कॉस्ट ड्राइवर पूछा जाए दो तरीके से तो आप नॉर्मली कौन से बताओगे, एक्टिविटी बेस्ड वाले। अगर आपसे पूछा जाए कि कॉस्ट ड्राइवर के दो तरीके बताओ जो कि स्ट्रेटेजी कॉस्ट मैनेजमेंट के हिसाब से, तो आपको क्या करोगे, ये ये वाले जो है दो कॉस्ट ड्राइवर जो देखोगे, कौन कौन से, स्ट्रक्चर कॉस्ट ड्राइवर और एग्जीक्यूशनल कॉस्ट ड्राइवर। कुछ भी नहीं, सिंपल सही है। स्ट्रक्चर कॉस्ट ड्राइवर में क्या होगा, organisational factor which affect the cost of the firm's product like scale of the operation. अगर आप प्रोडक्शन ज़्यादा करेंगे, एक लिमिट से ज़्यादा प्रोडक्शन करेंगे तो अल्टीमेटली ये इस तरीके का आपने इकोनॉमिक्स के अंदर पढ़ा होगा कॉलेज में या कहीं पे भी, तो आप क्या करते हो, जैसे जैसे आपका प्रोडक्शन का लेवल बढ़ता है उस तरीके से आपको क्या होगा, कॉस्ट जो है वो टोटल कॉस्ट कम होती है। एक पॉइंट आता है जहाँ पर ये दो एमसी और वो जो है मार्जिनल कॉस्ट और एक और कौन सी है वो जहाँ मैच होती है वहाँ पर जो है उसके बाद से ये क्या हो जाता है, इंक्रीज होना शुरू हो जाता है। तो स्केल ऑफ ऑपरेशन पे डिपेंड करेगा कि भाई जिस तरीके से आप अपना स्केल ऑफ ऑपरेशन बढ़ाएंगे तो एक लिमिट तक आपकी क्या होगी, कॉस्ट पर यूनिट जो क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। लेकिन एक लिमिट के बाद ये क्या हो जानी शुरू हो जाएगी, वापस जो बढ़नी शुरू हो जाएगी। इसे कहते हैं अपन इकोनॉमी ऑफ स्केल जो है उसका फायदा मिलना कि भाई साइज ऑफ प्रोडक्शन बढ़ाया उसकी वजह से आपको क्या लग रही है, कॉस्ट कम लग रही है, और फिर उसके बाद में क्या होना शुरू हो जाएगा, ये इंक्रीज होना शुरू हो जाएगा। यूसेज ऑफ द टेक्नोलॉजी, अगर आप नई टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रहे हैं तो उस केस के अंदर आपको ज़्यादा फायदा मिलेगा, अगर आप पुरानी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रहे हैं तो उस केस के अंदर आपको नुकसान होगा। कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ ऑपरेशन, काम जो है वो कितना, देखो अगर हम इसके अंदर आगे पढ़ते हैं कि बिजनेस प्रोसेस री इंजीनियरिंग। ये क्या होता है बिजनेस प्रोसेस री इंजीनियरिंग, कि भाई ये यहाँ से काम होता है, उसके बाद में ये यहाँ पे काम होता है, यहाँ पे काम होता है और इसके बाद में ये इस तरीके से जाता है। तो इस प्रोसेस को इस तरीके से रखिएगा कि ये यहाँ से आसानी से डिलीवर हो जाए, ये यहाँ से यहाँ आसानी से डिलीवर हो जाए, ताकि काम कंप्लीट हो। अब इसी को अगर आप कॉम्प्लिकेटेड कर दोगे, जैसे कि हम देखते हैं पुराने टाइम के अंदर मूवियाँ जब भी बताते हैं तो ये राजा महाराजा जो भी बताते हैं उनके बीच में जो उनके घर के अंदर जो, हाँ जी देखो जैसे पुरानी मूवियाँ जब देखते हो ना आप, तो उसके अंदर देखते होंगे कि जो राजा महाराजा जो होते हैं उनके अंदर जैसे बेटे को कुछ कहना होता है तो वो सीधा उनको नहीं कहता है, वो कहता है कि माते पिताश्री से ये बताना, फिर जो माँ जो वो पिताजी से बताते, फिर पिताजी जो उसको सीधा नहीं कहते उसके बड़े भाई को कहते हैं। ये इस तरीके से उनका इन्फॉर्मेशन का फ्लो किस तरीके से हो रहा है, इनडायरेक्ट हो रहा है। और इसमें क्या करते थे, बीच में जो भी वजीर होते और वो सारे सारे क्या करते मजे लेते और वो उनको बीच में आपस में लड़ा के रखते ताकि उनको फ़ायदा मिलता। अब ये क्या है, अननेसेसरी प्रोसेस को क्या कर दिया गया है, कॉम्प्लिकेटेड कर दिया गया। भाई अगर आपको बात करनी है सीधा जाके पिताजी से बात कीजिए, या तो वो शाबाश देंगे या कूटेंगे, लेकिन जो भी होगा वो बात कंप्लीट होगी। तो ये क्या होगा, प्रोसेस को सिंप्लीफाइड करना हो गया। अब अननेसेसरी इस तरीके से बिजनेस के अंदर भी हायरार्की आपने इस तरीके से डिसाइड कर दिया कि कॉस्ट का इन्फॉर्मेशन जो है, तो सरकारी तंत्र में काम जो है वो लेट होने का कारण क्या है, क्योंकि उनकी हायरार्की जो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है। आरपीएससी अगर कोई भर्ती निकालनी चाहे तो उसके लिए उसको बहुत जो है वो एक लंबा रूट जो वो लेके चलना पड़ता है कि इसके पास जाएगा साइन होके, फिर जो डॉक्यूमेंट बन के इसके पास जाएंगे, फिर डॉक्यूमेंट बन के इसके पास जाएंगे, फिर वो अप्रूव करेगा, फिर वो अप्रूव करेगा, और फिर उसके बाद में जो एडवर्टाइजमेंट इशू होगा, फिर इस तरीके से होगा, फिर आंसर की आएगी, फिर इस तरीके से आएगा। तो वो प्रोसेस अननेसेसरी क्या कर रखा है, कॉम्प्लिकेटेड कर रखा है। समझ आ रही बात? तो स्ट्रक्चर्ड कॉस्ट ड्राइवर के अंदर क्या करेंगे, ये किसके बारे में बात कर रहा है, ऑर्गेनाइजेशनल फैक्टर, जो कि ऑर्गेनाइजेशन के खुद के फैक्टर हैं और जिसके अंदर ये वाले जो आएंगे। दोनों को पढ़ने के बाद दोनों में आपको डिफरेंस समझ आएगा। ये एक बार यहाँ तक का समझ आया, यहाँ तक का समझ आया, दोनों को पढ़ के फिर इन दोनों के बीच में डिफरेंस जो वो समझ आएगा। दूसरा है एग्जीक्यूशनल कॉस्ट ड्राइवर। देखो नाम से एक चीज तो समझ आ गया, एग्जीक्यूशनल जो वर्ड किससे बना हुआ है, एग्जीक्यूट करना, किसी काम को किस तरीके से करना। Based on the firm's operation decision on how the various resources are employed to achieve the goals and objective. ये क्या कह रहा है कि काम तो करने हैं, समझ आ रही बात, काम तो हमें ये करने हैं, लेकिन हमें इस काम को किस तरीके से करना चाहिए।
समझ आ रही बात भाई? काम तो जो तय हुए हैं वो काम तो करने हैं, लेकिन उस काम को किस तरीके से किया जाए, किस तरीके से रिसोर्सेज को यूटिलाइज किया जाए ताकि अपन ने जो तय किया वो काम हो जाए और वो बेस्ट वे के अंदर हो जाए। These are determined by the management style और पॉलिसी। अब ये जो पर्टिकुलर मैनेजमेंट की किस तरीके से स्टाइल है और क्या उनकी पॉलिसी है, किस तरीके से वो काम करवाते हैं, उस पर डिपेंड करेगा। The participation of workforce towards the continuous improvement, importance of the total quality management, efficiency of the plant layout etc are the example of the executional cost driver. अब देखो, अब हमें काम करना है, उस काम को बेहतर तरीके से करना है। अब काम करने वाले कौन है? एम्प्लॉई है। एक तो तरीका क्या है, मैनेजमेंट कहता है कि एम्प्लॉई को क्या पास में बिठाओगे भाई। इस मूवी के अंदर जो होते हैं ना, वो दोनों, एक जो वो काला होता है और एक जो वो टकला होता है, वो दोनों जो कहते हैं कि नहीं गरीब के हाथ लगा दिया अब तो जो वापस ना आना पड़ेगा। उस तरीके का अगर है आपका मैनेजमेंट, उनके मैनेजमेंट का स्टाइल वो है, तो वो कभी क्या उनको इंक्लूड करेंगे क्या डिसीजन मेकिंग के अंदर, काम किस तरीके से करें कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट के लिए? नहीं करेंगे। और अल्टीमेटली काम कर कौन रहा है? वर्कफोर्स कर रहा है, वो काम कर रहे हैं, तो उनका साथ होना जरूरी है कि भाई वो बता पाएंगे कि इस काम को हम इस तरीके से करते हैं तो उसमें ये वाली दिक्कत आती है, इस तरीके से करते हैं तो ये वाली दिक्कत आती है, इस तरीके से करते हैं तो ये वाली दिक्कत नहीं आती है, तो हमें इस तरीके से करना चाहिए, क्योंकि अल्टीमेटली काम वो कर रहे हैं, मैनेजमेंट जो वो ऊपर बैठा है उसको जो इन चीज़ों का पता नहीं है। भाई जैसे आज के टाइम के अंदर जो बीजेपी और कांग्रेस जो है उन दोनों में अगर फ़र्क देखोगे तो फ़र्क इतना ही है कि जो बीजेपी के मेन नेता है नरेंद्र मोदी, वो क्या है नीचे से जो है ग्राउंड से ऊपर गए हुए हैं, तो उनको ये पता है कि भाई काम किस तरीके से होता है, किस तरीके से लोगों को खुश किया जा सकता है, क्या बातें उनको अच्छी लगती है, क्या बातें उनको बुरी लगती हैं। ठीक है, राहुल गांधी जो है भाई वो भी नो डाउट अच्छे आदमी, ऐसा नहीं कि मैं किसी एक का फेवर कर रहा हूँ कि ये अच्छे हैं या वो बुरे हैं, लेकिन उन्होंने क्या है ये ग्राउंड लेवल नहीं देख रखा है। अब ग्राउंड लेवल नहीं देख रखा, उस वजह से उनको ये चीज़ें या ये तकलीफें जो वो उनको समझ नहीं आ सकती, इस वजह से वो किसी को समझा भी नहीं पाते और उस वजह से उनकी जो कही गई सही बात भी होती है वो भी लोग जो उसको कनेक्ट नहीं कर पाते। भाई जैसे उन्होंने कहा गरीबी एक जो मानसिक स्थिति है, अब वो बात उनकी बिल्कुल सही थी, ऐसा कोई गलत नहीं था कि भाई कई पैसे वाले गरीब भी होते हैं, बहुत अमीर भी जो गरीब देखने को मिल जाते हैं, बहुत पैसे वाले हैं लेकिन दो चार रुपए के लिए मरते रहते रोते रहते हैं। ठीक है, वो भी वैसे भी है, तो वो उनके लिए जो पैसा होके भी उनके लिए गरीबी है, तो बात उनकी सही थी। और कई जो कम पैसों के अंदर भी जो आराम से रहते हैं लेकिन वो कनेक्ट नहीं कर पा रहे थे, तो ये मैनेजमेंट की स्टाइल और उसके ऊपर जो डिपेंड करेगा कि वो किस तरीके से काम करवाएगा। तो अगर पार्टिसिपेशन करवाना है वर्क फोर्स का टुवर्ड्स द कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट के भाई कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट अगर हमें करवाना है तो अल्टीमेटली काम करने वाले वर्क फोर्स है, उस वर्क फोर्स को साथ में जोड़ो, उनसे बात करो, उनसे पूछो कि भाई किस तरीके से और किया जा सकता है। टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट जो उसको इंपॉर्टेंस किस तरीके से दिया जाए, एफिशिएंसी ऑफ प्लांट की लेआउट की जो प्लांट लेआउट मतलब प्लांट किस तरीके से डिज़ाइन किया जाए, उसका लेआउट जो है वो एफिशिएंसी को इंक्रीज करने वाला हो कि भाई यहाँ ये मशीन हो, यहाँ ये मशीन हो, यहाँ ये मशीन हो, यहाँ से इस तरीके से आगे प्रोडक्ट डिलीवर होगा, ये इस तरीके से। Example of the executional cost driver. वही उसका रीजन यही है ना, समझ आ रही बात भाई। उनका स्पीच जो है वो लिखने का कारण ये है कि भाई अल्टीमेटली आदमी जो आप जिस तरीके के आप खुद होंगे उसी तरीके के आपके दोस्त होंगे, आपको वैसे ही लोग पसंद आएंगे। अगर आप जो है वो एक बदमाश कैटेगरी के तो आपको दोस्त भी बदमाश कैटेगरी के पसंद आएंगे। अगर आप बिल्कुल जो है समझदार टाइप के और सिर्फ पढ़ाकू है तो आपको पढ़ाकू लोग जो दोस्त बनेंगे। तो क्लास में कोई पीछे बैठा था थोड़ी है, आदमी अपने इच्छा से बैठता है, दोस्त कोई बनवाता थोड़ी, वो अपने हिसाब से बनाता है। तो उनकी जो है वो जिस तरीके की परवरिश में वो रहे हैं उसी परवरिश के वो अपने क्या करेंगे, जो उनके सपोर्ट स्टाफ है स्पीच लिखने वाला उनको रखेंगे। समझ आ रही बात? तो ये यहाँ पर समझिएगा, देखो कॉस्ट ड्राइवर यहाँ पर किस तरीके से दो चीज़ें हैं, एक तो है स्ट्रक्चर्ड कॉस्ट ड्राइवर और एक है एग्जीक्यूशनल कॉस्ट ड्राइवर। स्ट्रक्चर्ड के अंदर क्या ऑर्गेनाइजेशनल फैक्टर के बारे में डिसाइड करेंगे, जो कि क्या करेंगे फर्म के प्रोडक्शन पे जो वो मैटर करेंगे, फर्म के प्रोडक्शन को इंक्रीज या डिक्रीज करेंगे। तो इसमें आएंगे स्केल ऑफ ऑपरेशन और ये सारी चीज़ें। इसमें मेन चीज़ क्या ध्यान रखना है, ये किसके बारे में बात करेगा, स्ट्रक्चर में ऑर्गेनाइजेशनल फैक्टर के बारे में जो बात करेगा। ऑर्गेनाइजेशनल फैक्टर जो भी है उनकी स्टडी करनी है, जो कि क्या करेंगे फर्म के प्रोडक्ट के बारे में, उनकी कॉस्ट के बारे में इंक्रीज या डिक्रीज करेंगे। और एग्जीक्यूशनल कॉस्ट ड्राइवर में क्या करेंगे, जो काम है उसको किस तरीके से करवाया जाए उसके बारे में जो बात की जाएगी। क्या ये दोनों समझ आए भाई? क्लियर है यहाँ तक का? भाई ये दो चार वर्ड है, इनका ध्यान रखिएगा, बाकी क्वेश्चन इसका आसान से ही आएगा। वैल्यू चेन एनालिसिस जो कि अपन एक्टिविटी के अंदर जो बात की थी वैसा वैसा है। First suggested by Michel Porter, जिसने ये फाइव फोर्सेज दिया था ना, वो उसी ने दिया था। अगर आप कभी, अभी तो मत पढ़िएगा, बाकी कभी अगर पढ़ना चाहो तो ये एक तो उसकी है पीटर कोटलर के मार्केटिंग के बुक्स है, इस पे अमेजोन वाली जो है ना उनकी बुक वाली साइट उस पर अवेलेबल है, वो पढ़िएगा। एक पीटर ड्रकर के जो मैनेजमेंट की बुक है ये पढ़िएगा। ये अल्टीमेटली आपको बिजनेस जो है उसको समझाने में बहुत ज़्यादा मदद करेगा। पीटर कोटलर ने जो है उसकी उसने एक लाइफ लिखी है लास्ट के अंदर कि भाई उसने पूरा जो किस तरीके से काम किया था उसकी जीवनी लिख रखी है, उसको जो भी आप पढ़ना चाहो।
उसको पढ़िएगा ज़्यादा आपको ये चीज़ें समझ आएगी। अभी के लिए तो अपने एग्जाम में इतना ही काम है, आरपीएससी ना उसको आरपीएससी पढ़ने वाली है तो ना अपने को अभी पढ़ने की ज़रूरत है। वैल्यू चेन एनालिसिस कुछ भी नहीं, लास्ट के अंदर जो ग्राफ से आपको वापस रिवीजन करवा देंगे, इतना ही है। एक बार बातें करने में ये डिस्कशन ज़्यादा होगा तो आपको याद कम करना पड़ेगा। Value chain first suggested by Michael Porter, याद कर लीजिएगा 1985, is a process by which a firms identify analyzes various activity that add value to final product. The idea is to identify those activity which do not add value to the final product and eliminate such non-value adding activity. कि भाई जो भी आपके काम है, मतलब कि जो भी आप एक्टिविटी जो आप कर रहे हैं उस एक्टिविटी में जो एक्टिविटी आपके वैल्यू ऐड करने वाली एक्टिविटी है उनको तो रखो, और जो नॉन वैल्यू एडेड एक्टिविटी है उनको क्या कर दो, रिमूव कर दो। एक आप इंस्टाग्राम पे या कहीं पे देखा होगा, उसके अंदर वो दो लोग जो वो क्या कर रहे होते हैं, वो तीन लोग होते हैं, वो क्या करते हैं, वो सामान उठा उठा के इधर से उधर रख रहे होते हैं। एक वो कहता है वेरी गुड वेरी गुड शाबाश शाबाश, वो जो ऐसे ही उठा के रखता है उसको हाथ टच करता है और वापस रखता है तो वापस हाथ टच करता है। तो वो क्या एक तरीके से नॉन वैल्यू एडेड एक्टिविटी, वो तीन बेचारे काम कर रहे होते हैं और एक वो चौथा जो है वो क्या है, यूं ही अननेसेसरी उसको पेमेंट किया जा रहा है, वो कुछ जो है उससे फ़ायदा नहीं मिल रहा है। तो इस तरीके की जो नॉन वैल्यू एडेड एक्टिविटी उसको क्या करना है, हटाना है। हाँ, हिंदी में मैं जो है वो अपलोड कर दूंगा ना एक बार। मैं जो है वो कंप्लीट ये जैसा उसका दिया था introduction of cost and management accounting, वैसा वैसा मैं हिंदी में जो इसका आपको अपलोड कर दूंगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों में, तो एक बार उसमें से जो आप देख लीजिएगा। क्लियर है? और इसमें एक्टिविटी जो है उसको दो हिस्सों में बांटते हैं, प्राइमरी और सेकेंडरी एक्टिविटी। प्राइमरी जो कि मेन एक्टिविटी है, जो कि आपके इनपुट से लेके आउटपुट तक की है, कि भाई कैसे रॉ मटेरियल आएगा, कैसे प्रोसेस होगा, कैसे जो प्रोडक्ट बनेगा, कैसे जो उसको सेल करेंगे, कैसे उसकी डिलीवरी होगी। ये जो है इससे रिलेटेड जो भी एक्टिविटी वो प्राइमरी एक्टिविटी। और इसको करने के लिए अपन कुछ और एक्टिविटी भी जो वो करते हैं, उनको अपन क्या कहते हैं, सपोर्ट एक्टिविटी जो कहते हैं। क्लियर है? अब इसको पूरे को एक बार जो साथ में देखो, कुछ भी नहीं, बहुत सिंपल सा है ये सारी। ऐसा है कि देखो थ्योरी के अंदर एक चीज़ है, इसको आपने पूरा समझ लिया ना, आप पूरा इसको देखने की ज़रूरत ही नहीं है आपको। एक बार पूरा देख चुके हो फिर इसको वापस देखने की ज़रूरत नहीं है। अब इसमें क्या करोगे, लिमिटेशन ऑफ ट्रेडिशन, देखो कि भाई स्ट्रेटेजी कॉस्ट मैनेजमेंट आया क्यों, लिमिटेशन ऑफ ट्रेडिशनल कॉस्ट। और ट्रेडिशनल कॉस्ट के अंदर क्या क्या दिक्कत थी, एक तो वो इंटरनल इन्फॉर्मेशन, सिर्फ कॉस्ट कंट्रोल कॉस्ट रिडक्शन के बारे में बात कर रहा था, एक्सटर्नल की इन्फॉर्मेशन की देख ही नहीं रहा था, स्ट्रेटेजी वगैरह की तो बात ही छोड़ो, सिर्फ और सिर्फ कह रहा था कि भाई कॉस्ट कम करो, कॉस्ट कम करो, ठीक है। और दूसरा अगर हमें लॉन्ग टर्म के, ये शॉर्ट टर्म के अंदर बात कर रहा था, और दूसरा था विजन, मिशन और ऑब्जेक्टिव। अगर हमारा लॉन्ग टर्म के अंदर हमें देखना है तो उस केस के अंदर हमें ये शॉर्ट टर्म चीज़ों के ऊपर ध्यान देना बंद करना पड़ेगा और अपने को लॉन्ग टर्म में देखना पड़ेगा। तो उसके लिए अपने को क्या करना पड़ेगा, लॉन्ग टर्म के हिसाब से डिसीजन लेना पड़ेगा। तो ये सारी की सारी चीज़ें जो उसने अल्टीमेटली स्ट्रेटेजिक कॉस्ट मैनेजमेंट का जो लेके आए, उसमें जो तीन चीज़ें थी, strategic positioning, cost driver analysis और value chain analysis. Strategic positioning के अंदर क्या था कि हमें प्रोडक्ट को मार्केट के अंदर किस तरीके से पोजीशन करना चाहते हैं। कॉस्ट ड्राइवर एनालिसिस के अंदर जो वो दो तरीके से थे, एक स्ट्रक्चर और एक जो वो एग्जीक्यूशनल। एग्जीक्यूशनल उस काम को किस तरीके से किया जाए और स्ट्रक्चर जो है वो आपका जैसे स्केल ऑफ प्रोडक्ट वगैरह था, स्केल ऑफ प्रोडक्शन वगैरह जो था वो सारे के सारे इसके अंदर आ रहे थे। और उसके बाद में वैल्यू चेन एनालिसिस के बाद वैल्यू का जो भी आपकी एक्टिविटी है उसको क्या करो, स्टडी करो, जो भी एक्टिविटी वैल्यू ऐड कर रही है उसको तो रखो और जो एक्टिविटी ऐड वैल्यू ऐड नहीं कर रही है उसको हटा दो। जिसमें दो चीज़ें थी, प्राइमरी और नॉन प्राइमरी थी। इसके अंदर जो है वो पीटर कॉट सॉरी मिशेल पोर्टर जो है उसके फाइव फोर्सेज जो है उसने दिया था, जिसने उसने 1985 में इसके बारे में जो वैल्यू चेन के बारे में बात की थी। Strategic framework for value chain analysis. अगर हमें स्ट्रेटेजिक फ्रेमवर्क देखनी है वैल्यू चेन एनालिसिस, मतलब ओवरऑल जो है किस तरीके से हम वैल्यू चेन एनालिसिस करेंगे, तो उस केस के अंदर अपन क्या करेंगे, इंडस्ट्री का स्ट्रक्चर एनालिसिस देखेंगे। पोर्टर्स फाइव फोर्स, भाई ये क्या कह रहा है कि अल्टीमेटली पूरे फॉर्म का वैल्यू चेन एनालिसिस आपको करना है, तो उसके अंदर ये तीन चीज़ें आप देख लीजिएगा ताकि आपको समझ आएगा किस तरीके से। उसने कहा कि एक तो इंडस्ट्री का स्ट्रक्चर एनालिसिस कीजिए, इंडस्ट्री किस तरीके से, हमने कहा किस तरीके से पता करें, तो उन्होंने कहा कि जो पोर्टर की फाइव फोर्सेज है उसके हिसाब से आप क्या कर सकते हो, इसको स्टडी कर सकते हो। हमने कहा वो कैसे, तो उन्होंने कहा कोई बार्गेनिंग पावर ऑफ बायर कितनी है, सेलर कितनी है, सब्स्टिट्यूट का कितना चांस है, नए प्रोडक्ट आने के चांसेज कितने और इंटेंसिटी ऑफ कंपटीशन कितना है, ये सारी चीज़ें देख लो तो आपको इंडस्ट्री समझ आ जाएगी। हमने कहा ठीक है इंडस्ट्री समझ आई। फिर उसके बाद में कोर कॉम्पिटेंसीज एनालिसिस, फिर उसके बाद में आप खुद का तय कर लोगे भाई आपके पास क्या कॉम्पिटेंसीज है, आपका प्रोडक्ट डिफरेंट है या आपकी कॉस्ट लीडरशिप है, इन दोनों में से आप किस पे डील कर रहे हो वो देख लो। और उसके बाद में सेगमेंटेशन एनालिसिस, पूरे बिजनेस को एज ए होल देख लो, होल देख चुके हो, ओवरऑल जो है वो यहाँ देख चुके हो, यहाँ पर सेगमेंट के हिसाब से कि सेगमेंट अलग अलग तरीके से हो सकते हैं, जियोग्राफिक एरिया के हिसाब से आप अपने बिजनेस को बांट के देख लीजिए कि भाई कहाँ पर अपन अच्छा कर सकते हैं, कहाँ बेकार कर सकते हैं, जहाँ बेकार होने वाला है वहाँ पर अपन क्या करें, वहाँ पर अपन कट डाउन कर दें, वहाँ पर नहीं जाएँ। प्रोडक्ट वाइज जो है वो सेगमेंटेशन हो सकता है कि अपन पांच प्रोडक्ट में डील करते हैं तो पांचों के हिसाब से सेगमेंट जो तय करके अपन ये सब कर सकते हैं।
वैसा वैसा the value chain approaches for assessing competitive advantage. अब अगर अपने को कॉम्पिटिटिव एडवांटेज चेक करना है कि अपन जो है कंपटीशन के अंदर आगे जा पाएंगे या नहीं जा पाएंगे, हमारे जो कंपटीटर है उससे अपन बेहतर कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, वो चीज़ें अगर चेक करनी है तो आप इंटरनल कॉस्ट एनालिसिस करो, खुद अपनी कॉस्ट कितनी लग रही है। इंटरनल डिफरेंशियल डिफरेंशिएशन एनालिसिस, एक तो खुद की कॉस्ट कितनी लग रही है, जैसे पाँच रुपये लग रही है। दूसरा इंटरनल डिफरेंशिएशन एनालिसिस, जैसे कि कौन सा प्रोडक्ट है मुझे नाम याद नहीं आ रहा है, कोई एक शूज का ब्रांड है, उसका डिफरेंशिएशन ये है कि उसके अंदर जो स्टिचेज जो लगते हैं ना वो सारे के सारे वो क्या होते हैं, हैंडमेड होते हैं, वो मशीन से नहीं लगवाते हैं, वो उनका डिफरेंशिएशन है। अब उनकी कॉस्ट ज़्यादा लगती है लेकिन फिर भी उसके लिए लोग ज़्यादा पैसा देने के लिए तैयार हैं। समझ आ रही बात? तो आपका डिफरेंशिएशन क्या है वो चेक कर लीजिए। और तीसरा जो वर्टिकल लिंकेज एनालिसिस, मतलब कि ये आपका वर्टिकल लिंकेज मतलब कि आपकी एक्टिविटी जो वो किस तरीके से एक दूसरे से लिंक है वो देखिए कि भाई आपका इनपुट कैसे आ रहा है, ठीक है, किसी भी तरीके से हो सकता है ना वर्टिकल लिंकेज, ये इनपुट किस तरीके से आ सकता है आता है, फिर ये प्रोसेस किस तरीके से होता है, फिर उसके बाद में ये जो फाइनल प्रोडक्ट कैसे बनता है, फिर ये जो सेल किस तरीके से होता है, ये सारा जो है इस तरीके से आप क्या कर दीजिएगा, स्टडी कर दीजिएगा। इनके नाम नाम पता होना चाहिए, बाकी इसमें ज़्यादा डिटेल में जाने से मतलब नहीं। तो ये आपका है strategic cost and management, introduction to strategic cost and management. अब अगर पूरा का पूरा रिवीजन करना चाहो तो एक बार के अंदर जो आप क्या कर सकते हो, इस चार्ट के हिसाब से एक बार रिवीजन जो वो कर सकते हो। भाई इसमें हो जो डाउट बता दीजिए भाई। क्लियर है यहाँ तक का? पाँच मिनट का ब्रेक लेके शुरू करें या कंटिन्यू ही रखें? अब बहुत छोटे छोटे टॉपिक बचे हैं। इंट्रोडक्शन ऑफ कॉस्ट अकाउंटिंग जो है वो जो है वो थोड़ा आ, बड़ा है, बाकी ये दो तीन तो बहुत छोटे छोटे। परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन जो है वो आपका ज़्यादा बचता नहीं है, उसका रीज़न ये परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन का ज़्यादा नहीं बचने का, क्योंकि उसके अंदर जो टेक्निक्स है वो सारी सारी टेक्निक्स अपन मैनेजमेंट अकाउंटिंग में डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें वैल्यू एडेड जो एनालिसिस है या फिर।
आर ओ आई था, आर आई था, वो सारा का सारा। तो भाई टाइम हुआ है अभी नौ सैंतालीस हुए हैं, दस बजे वापस शुरू करते हैं, दस से वापस साढ़े ग्यारह तक जो अपन बाकी दो तीन टॉपिक जो वो कंप्लीट कर लेंगे। क्लियर है भाई? हाँ, बैलेंस स्कोर कार्ड वगैरह जो वो वहाँ पर लगभग डिस्कस हो चुके हैं, तो इसमें ज़्यादा टाइम लगेगा नहीं।